हेलो हेलो। नमस्कार मेरे बच्चों, मैं अशोक कुमार साहू आपका मेंटर, आपका करियर का स्वागत करता हूं आपका आपके अपने इंस्टीट्यूट VOOGLY classes में। कैसे हैं दोस्तों आप लोग, क्या हाल चाल है भाई, क्या हाल है आप लोगों के, कैसे हैं आप लोग? सुनिए मेरे बच्चों, बेबी का तबीयत अब ठीक है, डोंट वरी। आप सबने दुआएं की थी और मैं तो बहुत विश्वास करता हूँ भाई, अच्छाई में, दुआओं में और ईश्वर में, प्यार में, मोहब्बत में बहुत बिलीव करता हूँ, क्योंकि इन सब में इमोशंस में बहुत ताकत होती है। हम अलग बात है, आजकल भौतिक जीवन में लोग इतने खो गए कि केयर, अफेक्शन, लव, इन सब का महत्व नहीं समझते हैं। और मैं इन सबको बहुत मानता हूँ। मैंने सारी पढ़ाई की, इतना सब कुछ किया, इतना अनुभव, इतनी किताबें मैंने पढ़ी, उसके बाद मैं इस लेवल पे हूँ कि presently I believe in God, I believe in care, I believe in the blessings of peoples also. तो मैं इन सब में बहुत बिलीव करता हूँ। क्यों करता हूँ, कैसे करता हूँ? बिकॉज मैंने इन सबको महसूस किया है। मैंने ज़िंदगी में हर चीज़ को महसूस किया है। सिर्फ एक पर्पस के लिए मैं किसी चीज़ को यूज़ नहीं करता हूँ या किसी चीज़ को नहीं। जब मैं लाइफ के किसी भी स्टेज पे कोई काम करता हूँ ना, मैं उसे फील करता हूँ। जैसे मैं अभी आपको achiever पढ़ा रहा हूँ, Crash course पढ़ा रहा हूँ, yutube पढ़ा रहा हूँ, तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ मैं पढ़ा रहा हूँ, मैं पढ़ा तो रहा हूँ, लेकिन मैं उस हर एक इवेंट को मैं महसूस कर रहा हूँ, फील कर रहा हूँ। यही मेरे को मेरी लाइफ में स्ट्रोंग बनाता है, क्योंकि मैं किसी भी पल को वेस्ट नहीं करता। ये मेरी आदत है, एक भी सेकंड को मैं वेस्ट नहीं करता।
और मैं अगर किसी इवेंट को कर रहा हूँ तो मैं उसको जीता हूँ। मैं उस इवेंट को सिर्फ एक काम समझ के नहीं करता, मेरी आदत है, ये मेरा नेचर है। मैं उस इवेंट को जीता हूँ, महसूस करता हूँ इस इवेंट को करने से क्या हुआ, क्या नहीं हुआ, क्या होगा। और मेरा हर वर्क जो है वो बहुत प्लान्ड होता है। मेरा हर काम, हर एक लाइन बहुत प्लान्ड होती है, हाईली प्लान्ड होती है। अनप्लान्ड क्लासेस मैं कभी नहीं लेता, ये भी मेरा नेचर है। अगर क्लास जो है वो अनप्लान्ड है तो मैं नहीं लूँगा, मैं उसे ऑफ कर दूँगा। अनप्लान्ड क्लासेस मैं कहीं नहीं लेता, कभी लेता ही नहीं हूँ। मेरी हर क्लास बहुत प्लान्ड, बहुत स्ट्रक्चर्ड, बहुत अच्छे ढंग से प्रिपेयर्ड होती है और उसके वैल्यूज़ का, उसकी इम्पोर्टेंस का, सबका बहुत एनालिसिस किया जाता है, बहुत ध्यान रखा जाता है, तब जाके उस क्लास को मैं कंडक्ट करता हूँ, स्टूडेंट्स तक पहुँचाता हूँ। That is my nature. तो आप बहुत कुछ सीख सकते हैं मेरी लाइफ से, मुझसे, सिर्फ शिक्षा ही नहीं, सिर्फ सिलेक्शन ही नहीं, लेकिन एक ज़िंदगी में कैसे आप लोगों को अपनी अप, अपने आप की लाइफ को जीना चाहिए, बहुत कुछ सीख सकते हो आप मुझसे। और एक अच्छा आदर्श गुरु वही होता है जो अपने शिष्यों को, अपने स्टूडेंट्स को जीवन जीना सिखा दे, ज़िंदगी का असली मतलब सिखा दे। पढ़ाई तो सिर्फ जॉब दिलाएगी, लेकिन उस जॉब का आपको आनंद आएगा कि नहीं आएगा, ये तो आपको आपके सर ही बता सकते हैं। तो यू अंडरस्टैंड, किसी चीज़ को हासिल कर लेना मीन्स आनंद की अनुभूति नहीं है कि सिर्फ हमने किसी चीज़ को हासिल कर लिया और इससे हमें आनंद आ जाएगा, तो वो आनंद नहीं है। आनंद क्या होता है, कैसे होता है, वो आप देख सकते हो जो मैं आपको कर, आपके साथ करता हूँ, आपके साथ क्लासेस लेता हूँ, उसमें आप फील कर सकते हो, वो आनंद होता है। मुझे पढ़ाने में आनंद आता है, लेकिन everything should be planned, everything should be structured. Unplanned, किसी से झूठ नहीं बोलना, किसी के पर्पस को गलत ढंग से नहीं करना। जैसे आप जॉब लगेंगे, जॉब लगेंगे, अगर उस जॉब को सिर्फ आप एक वर्क समझते हो तो आप उस जॉब में कभी भी आनंद नहीं ले पाओगे। आप सिर्फ अगर ये सोचो कि उस जॉब को आपको करना है, उसके बदले आपके पास पैसे आते हैं और वो आपका काम है, अगर आपने ये थॉट बना लिया अपने ब्रेन के अंदर और आप उस जीवन को जीना चाहते हो तो you are just wasting your time. आप टाइम वेस्ट कर रहे हो।
तो माय डियर, मेरा कहना यही है कि जॉब भी आप लगेंगे, आप जॉब में जाएंगे, सक्सेस हो जाओगे। मैं आपको करूँगा सक्सेस, तो मेरे पास सब कुछ है जो आपको सक्सेसफुल बनाएगा। और सिर्फ जॉब ही नहीं, पूरी लाइफ को जैसे सक्सेसफुल बना सकते हैं। आई गिव यू एवरीथिंग, जो भी मेरे अंदर है मैं सब कुछ आपको दूंगा। लेकिन आपको अपनी लाइफ के हर इवेंट का आनंद लेना चाहिए, मतलब उसको आपको बहुत अच्छे ढंग से जीना चाहिए, तब जा कर के आपको उस लाइफ को जीने का प्लेजर मिलेगा, आनंद मिलेगा। क्यों मेरे दोस्त, आज फैमिलीज़ के अंदर, लोगों की अंडरस्टैंडिंग के अंदर बड़ी परेशानियां हैं। लोग एक दूसरे को नहीं समझ पाते हैं। आप क्या समझाना चाहते हो किसी को, वो समझता क्या है, और यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, है कि नहीं है? आप समझाना कुछ और चाहते हो, सामने वाला समझता कुछ और है। That is a big problem. तो अपनी बातों को, ऐसी समस्याएं ना आए, इसलिए अपनी बातों को हमेशा बहुत सरल भाषा में और बहुत ही शुद्ध तरीके से हमें बोलना चाहिए, ताकि कभी भी किन्हीं दो लोगों के बीच में कन्फ्यूज़न्स और किन्हीं दो लोगों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट ना हो। इसलिए अपनी भाषा का बिल्कुल सरलतम तरीके से इस्तेमाल करें तो जीवन आपको अच्छा लगने लगेगा, आप उसको फील करने लगोगे, आप उसमें आनंद आने लगेगा आपको। क्योंकि a major problem is that कि हम किसी को टैकल कर रहे हैं, किसी से बात कर रहे हैं, किसी के साथ अगर हम जी रहे हैं, हम कहना क्या चाहते हैं, सामने वाला समझता क्या है। Do you understand? और that is a major problem in societies. और इस कारण से लोग मेंटली डिस्टर्ब्ड हो रहे हैं, फ्रस्ट्रेटेड हो रहे हैं, एंजाइटी में जी रहे हैं, स्ट्रेसफुल लाइफ जी रहे हैं। तो you can manage because you are a medical student, और easily I am teaching you everything about this कि how you can manage your life, how you can better enjoy your life, जीवन में आनंद कैसे आएगा, क्यों आएगा। तो एवरीथिंग डिपेंड्स ऑन अस, सब कुछ हमारे ऊपर ही निर्भर करता है। सक्सेस, अनसक्सेस, फेलियर, आनंद, दुखी होना, stress, anxiety, everything depends on us. सब कुछ हमारे ऊपर निर्भर करता है। हम किसी और को दोष दें तो we have lack of knowledge. अगर आपको कोई समस्या हुई और उसका दोष किसी को आप देते हैं तो इसका मतलब सीधा सीधा सा you have the lack of knowledge, आपको नॉलेज नहीं है। That is not a problem. Problem हमारे अंदर ही है और we can correct this problem. तो मेरे दोस्तों, बहुत कुछ आप सीख सकते हैं मेरे यहाँ से, क्योंकि मैंने बहुत कुछ पढ़ा है। जितना मैं जानता हूँ, मैंने अध्यात्म भी पढ़ा है और पढ़ता हूँ प्रेजेंट भी, मेडिकल पढ़ा है, आयुर्वेद पढ़ा है, और पढ़ा है फिर उस नॉलेज को, उस ज्ञान को लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो मैंने बहुत कुछ अध्ययन किया है, उसके बाद मैं लोगों से बात करता हूँ। कभी भी ऐसा नहीं कि सिर्फ मैं एक मेरा मिथ है इससे बात कर रहा हूँ, नहीं। I just have everything practical, scientific, जो साइंटिफिक तरीके हैं सबको मिक्स करके देखा है। साइंस को अध्यात्म से कनेक्ट किया है, स्पिरिचुअल से कनेक्ट किया है, आयुर्वेद से कनेक्ट किया है, एलोपैथ को कनेक्ट किया है। Then after all I am just sharing my conclusion, I am sharing my experiences with every my student, because nurses को इतना सीरियस नहीं लिया जाता है। और सो इससे समस्या क्या हो रही है? समस्या ये हो रही है कि Nurses जो हैं, एक क्वालिटी Nurses हम क्रिएट नहीं कर पा रहे हैं। और मेरी पूरी कोशिश है, मेरे पूरे एफर्ट्स हैं कि जस्ट VOOGLY में जितने Nurses प्रोड्यूस होंगे, every one will be a quality nurse. Quality nurses मैं बनाने की पूरी कोशिश करूँगा। They should, they will be not only a nursing officer, they will be a quality nursing officer. और यही मेरी कोशिश रहती है कि जितने भी Nurses मैं क्रिएट करूं, every nurse will be a quality nurse. I hope everyone understand what I want to say you. यहाँ तक सबको बात समझ में आया मेरे दोस्त? यस, आपकी वजह से हम अपने संस्कार और अपनी संस्कृति से मैं बहुत दूर जा रही थी, लेकिन अब मैंने सीख लिया है। Very great, I expect you everyone the same thing कि आप सब, क्योंकि देखो इनके बिना भी जीवन है और इनके साथ भी जीवन है, तो इनके साथ जीवन जीने में हमें कोई परेशानी नहीं है, हमें कोई तकलीफ़ भी नहीं है। इनसे हमें बहुत एनर्जी मिलेगी, बहुत पावर मिलेगी, बहुत अच्छा मिलेगा। हम बिना पेरेंट्स के भी जीवन जी सकते हैं, जीवन तो कैसे भी जिया जा सकता है, लेकिन अगर सब चीज़ों को साथ लेके जियोगे तो और भी आनंद आएगा। क्यों? क्योंकि आपके सुख को ऑब्जर्व करने वाला भी कोई होगा और आपके दुख को ऑब्जर्व करने वाला भी कोई होगा। अंडरस्टैंड? आपको सुख में कोई सजेस्ट करने वाला भी होगा, आपको दुख में, परेशानी में कोई सजेस्ट करने वाला भी होगा। अगर आपके साथ लोग जुड़े हुए हैं, चाहे वो आपके फैमिली मेम्बर्स हैं, आपके दूसरे साथी हैं, Nurses ही हैं, अगर वो आपके साथ जुड़े हुए हैं, रियल रियल फीलिंग्स की बात कर रहा हूँ, फेक नहीं। फेक रिश्ते तो सोशल मीडिया पे बहुत हैं, हज़ारों हैं, जिनको आप भी नहीं जानते होंगे आपकी एफबी पे कौन-कौन जुड़े हुए हैं, लेकिन रियल में कभी नहीं जानते।
तो जो मैं कह रहा हूँ वो मैं ये कह रहा हूँ, रियल अर्थ लेवल पे, ज़मीनी लेवल पे बिल्कुल कितने आप लोग लोगों को सही ढंग से मैनेज कर पाते हो, उनके साथ कितने अच्छे ढंग से इस जीवन को शेयर कर पाते हो, दैट इज़ इम्पॉर्टेंट. सिर्फ किसी को ऑल द बेस्ट बोल देना, that is not a good manners. कि जैसे मैं सिर्फ आपको एक मैसेज करूं एग्ज़ाम के पहले, ऑल द बेस्ट बच्चों, और बस वो ऑल द बेस्ट एक फॉर्मेलिटी है। लेकिन मैं आपके साथ खड़ा रहूं, आपको पढ़ाऊं, आपको हर एक वो तरीका बताऊं जिससे आप अपना एग्ज़ाम अच्छा बनाओगे। असली ऑल द बेस्ट वो है, असली ऑल द बेस्ट वो है। सिर्फ एक फॉर्मेलिटी करके हम किसी को ये बोल देते हैं कि हाँ I am very, I am your very great friend, मैं आपका बहुत अच्छा दोस्त हूँ, ऐसा हम कह देते हैं, that is only a formality. इससे आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला, ना सामने वाले को कुछ मिलने वाला है। तो हम जो आज की लाइफ में धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं ना, हम कहीं ना कहीं अंधकार के अंदर हैं, कहीं ना कहीं हम रियल लाइफ को भूल गए हैं और एक रील वाली लाइफ जो है, सोशल मीडिया वाली जो लाइफ है, फेक लाइफ जिसको हम कहते हैं, वो हम जीते जा रहे हैं, हम उसकी तरफ बढ़ रहे हैं। उसकी वजह से हुआ ये कि आप बहुत सारी चीज़ें लाइफ के अंदर एंजॉय नहीं कर पा रहे हो, बहुत सारी चीज़ों को समझ ही नहीं पा रहे हो, और ना आज का इंसान ना उन चीज़ों को समझने की कोशिश कर रहा है, जबकि उनमें बहुत गहरा रहस्य है, बहुत ज़्यादा आनंद है, लेकिन हम उसको समझना ही नहीं चाहते और बिना समझे हम आगे बढ़ रहे हैं। जैसे मैं बहुत बचपन में था, आज से कम से कम मैं बात करूं 25 साल पहले की, 25 साल पहले मैं 300 रुपये की वो जो रिमोट से चलती है ना, वो गाड़ी लेके आता था। किसी भी मेले में जाऊं वो गाड़ी ज़रूर लाता था। और करता क्या था पता है, उसको लाते ही अगले दिन ही उसको खोल के देखता था कि इसके अंदर क्या है। तो मेरे दोस्तों, हमारा ह्यूमन नेचर जो है ना, वो अगर चीज़ों को समझेगा और समझ के ऑब्जर्व करके फिर आगे बढ़ेगा तो आपकी लाइफ अपर क्लास कब हो जाएगी आपको इसका अंदाज़ा भी नहीं होगा। हर चीज़ को समझना चाहिए, किसी पे चीखना चिल्लाना नहीं चाहिए। किसी ने कोई बात बोली है ना, अगर आपसे आपसे किसी ने ये भी बोला है ना कि तुम बहुत बेकार इंसान हो, अगर ये भी बोला है ना, तो समझो उसमें चाहे से पॉइंट वन परसेंट ही सच्चाई हो, लेकिन पॉइंट वन परसेंट उसमें सच्चाई हो सकती है, नहीं भी हो तो भी आप उसकी बात का सम्मान करें और उससे बहुत पोलाइटली ये पूछें कि आप ऐसा कह रहे हो, ऐसा क्या लगा आपको, कैसे कह रहे हो। अगर स्माइल करके इतने अच्छे से आप पूछोगे ना, तो शायद आपको वो जो बात बताए उस पर गुस्सा होने की ज़रूरत नहीं है।
वो बात जो आई है ना, वो आपको इम्प्रूव करने के लिए आई है, ना कि आपको डीमोटिवेट करने के लिए। वो आपके अंदर सुधार लेके आएगी, इम्प्रूवमेंट लेके आएगी, चेंज लेके आएगी। तो आज की तारीख में ज़्यादातर पर्सन्स क्या किसी ने कुछ कह दिया तो भड़क जाएंगे। भड़को नहीं, उस पर आप उससे थोड़ा सा ये पूछो कि आप ऐसा कैसे कह रहे हो, अंडरस्टैंड, और इसमें कैसे आपको ऐसा लगा। तो डेफिनेटली एक और नई चीज़ मिलेगी आपको जिससे आप अपने अंदर इम्प्रूवमेंट लेके आओगे। और देखो, इंसान ही वो एक प्राणी है जो जीवन में डे बाय डे सुधार करता है, तभी हम उसको इंसान कहते हैं। वरना एनिमल्स तो जैसे जीवन जीना है उनको भी नहीं पता कि कैसे जीना है। I hope everyone understood, बात समझ में आए। गुरु का रियल मीनिंग आपसे सीखा है, रियल गुरु। गुरु जी आप ही रियल गुरु हैं। You are an amazing person sir, thank you so much for your great understanding. और मैं आप सबके अंदर वो देखना चाहता हूँ जो मैं आपको दे रहा हूँ। मेरी ख्वाहिश यही है, मैं Nurses के अंदर, स्टूडेंट्स के अंदर कम से कम जिन स्टूडेंट्स को मैं पढ़ाता हूँ, जो मुझसे पढ़ते हैं, और मैं चाहता हूँ कि इंडिया का हर एक नर्स मुझे पढ़ाने का मौका मिले, मुझे समझाने का मौका मिले। और मैं एक दिन इस प्रोफेशन की कल्पना इस तरीके से कर रहा हूँ कि जब लोग हमें सैल्यूट करेंगे, लोग हमारे आईक्यू से, हमारी बातों से, हमारे वर्क से इतने प्रभावित होंगे कि लोग हमें सैल्यूट करें और कहे कि जैसे Nurses घर से भी बाहर निकले तो उनका एक अलग ही रिस्पेक्ट इस सोसाइटी के अंदर होना चाहिए। और इस पे मैं पूरा प्रयास कर रहा हूँ। टीचिंग का, एक एजुकेशन का एक रियल क्या मतलब होता है, कैसे मतलब होता है, वो समझाने की मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ मेरे यूट्यूब चैनल के माध्यम से। उस पर अभी सब्सक्राइबर कम हैं, स्टूडेंट्स थोड़े कम हैं, कम लाइव आते हैं, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ कि धीरे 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 मैं अपनी बात को लोगों तक पहुँचा सकूँ, Nurses तक पहुँचा सकूँ। आप भी मेरी हेल्प कर सकते हो इसके अंदर, ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इन्फ्लुएंस करूं, उनको समझाऊं कि रियल में वाकई एजुकेशन क्या होता है, इसमें कितनी पावर होती है। अगर अच्छे ढंग से एजुकेट किया जाए तो उसका सोसाइटी में कितना मान सम्मान बढ़ जाता है। सारा खेल एजुकेशन का है। एजुकेशन अच्छा अगर इंडिया के अंदर रहा तो डेफिनेटली हम एक ऐसी रेपुटेशन, एक ऐसी इमेज गेन करेंगे, जिससे कि हमें खुद को भी हमारा आत्मविश्वास बढ़ेगा, सम्मान बढ़ेगा। इसमें आप सब जो हैं, मेरे से जो जितने लोग एजुकेट हो रहे हैं उनके एजुकेशन के लेवल में और जो एजुकेट नहीं हो रहे हैं उनके एजुकेशन के लेवल में एक डिफरेंस आपको महसूस होगा, अंतर महसूस होगा। आपकी जो लाइफ स्टाइल है वो बदल गई होगी बहुत सारे लोगों की तो, और इस क्लास के बाद और भी बदल जाएगी। मतलब आपका घर में रहने का पैटर्न, सोचने का तरीका, ये सब चेंज हो जाएगा। जब आप पेशेंट को हैंडल करेंगे तब भी आपका सोचने का तरीका चेंज हो जाएगा। तो जब आपके अंदर ये चेंजेस होंगे ना, तो आपका सोसाइटी के अंदर ऑटोमेटिक ही एक मान सम्मान, रेपुटेशन, एक चेंज, ये सब आपको देखने को मिलेगा। तो मेरे दोस्तों, आई होप कि आप भी इसी प्रोफेशन के हिस्से हैं और बाकी लोगों को आप एजुकेट कर सकते हैं। आपके अंदर कैपेबिलिटीज़ है, मैंने डेवलप करने की कोशिश भी कर रहा हूँ और किया है और आगे भी करता रहूँगा। तो आप भी अपने से जो जूनियर्स हैं, जो अदर हमारे दोस्त हैं, प्रोफेशन के लोग हैं, उनको अपने अपने स्तर पे डेफिनेटली एजुकेट किया करें, समझाया करें, सिखाया करें कि what is the meaning of real education, how they can get a real education, how के they how they can change their life in a very simple way. क्योंकि मेरा लैंग्वेज जो है पढ़ाने का, दैट इज़ वेरी सिंपलेस्ट, बहुत सिंपल और आसान भाषा का इस्तेमाल मैं करता हूँ। कभी भी मेरे को ऐसा नहीं लगा कि मुझे कुछ ऐसी लैंग्वेज या कठिन लैंग्वेज यूज़ करनी है जिससे बड़ा सिंपल वे में आप लोग समझ जाते हैं और मैं सिखा देता हूँ हर चीज़ को, चाहे क्वेश्चन कितना भी डिफ़िकल्ट क्यों ना हो, चाहे टॉपिक कितना भी डिफ़िकल्ट क्यों ना हो। चलिएगा, अब हम टॉपिक पे आते हैं मेरे दोस्त। सर मैं भी आपके जैसे बनना चाहती हूँ, किसी की हेल्प कर सकूँ जैसे आपने मेरी हेल्प की है, मेरी लाइफ बन रही हो और आपने मेरी लाइफ में एक वैल्यू ऐड कर दी है, मैं भी किसी की लाइफ में अपनी वैल्यू ऐड करूँगी when I capable. Thank you so much, you have great thoughts. Nawabi Raja, most common system involvement with diabetes mellitus pregnancy. Sir एक दिन में सोच रहे थे आने वाले टाइम पर सब स्टूडेंट्स आपसे पढ़ेंगे। You are great sir really. आने वाले टाइम में घर घर VOOGLY होने वाला है सर, ये मैंने बहुत अच्छे से फील किया है। Yes Ritu, you are feeling very right, और मेरी कोशिश है कि घर घर VOOGLY होगा ही होगा। तो देखिए मेरे दोस्त, अब मैं बात करता हूँ आज क्लास के ऊपर।
क्लास में मैं आपसे क्या डिस्कशन करने वाला हूँ इसको सुनिए आप लोग। आज आप लोगों को पता है, गुड न्यूज़ ये है कि आज मैं फंडामेंटल शुरू करने वाला हूँ। कितने लोगों को पता है, ज़रा एक बार मुझे इस बात का जवाब दे दीजिए। कितने लोग जानते हैं कि आज से मैं ये मॉर्निंग 10 से 12 वाली क्लास में फंडामेंटल आपको पढ़ाऊँगा बाकी के दिन। एक बार फंडामेंटल हमने आपको यूट्यूब पे पढ़ा दिया है, लगभग फिनिशिंग की तरफ है, कंप्लीट होने वाला है और वेरी गुड, एक्सीलेंट। अब दूसरी बात सुनिए, आज फंडामेंटल हो सकता है आपका दिमाग हिला दे। आज जो मैं फंडा पढ़ाऊँगा और जैसी फंडामेंटल आपको पढ़ाऊँगा, हो सकता है उससे आपका दिमाग हिल जाए, अंडरस्टैंड। बट मेरे दोस्त, एक समझदार इंसान वही होता है जो सच्चाई को एक्सेप्ट करे और उसके साथ, मतलब समस्याओं से या सच्चाई से, रियलिटी से अगर अनजान बन करके, मुंह मोड़ करके जीवन जी रहा है कोई, तो वो मानसिक रूप से कमज़ोर व्यक्ति है। जो सच्चाई को समझ ले, रियलिटी को समझ ले और उसको एक्सेप्ट कर ले, असली में एक सक्सेसफुल व्यक्ति वही बनेगा। तो मैं आपसे ये बात इसलिए कह रहा हूँ कि हम इस सच्चाई को भली भांति समझ लें कि हमारा जो एग्ज़ाम होने वाला है वो सारा एग्ज़ाम सिनेरियो बेस होने वाला है, बहुत लेवल का एग्ज़ाम होने वाला है। जिस तरह के नॉर्सेट 4 के अंदर हमारा एक्सपीरियंस रहा है, उसी एक्सपीरियंस के बेस पे आगे की प्लानिंग हम कर रहे हैं, ताकि हर एक स्टूडेंट अपना 100% एग्ज़ाम में दे सके। तो आज जो मैं आपको फंडा की क्लासेस शुरू कर रहा हूँ, इसमें आपको ऐसी फंडा पढ़ाने वाला हूँ जिससे हो सकता है आपने पहले ना कभी सुना है और ना किसी ने आपको पढ़ाया है। लेकिन ये डेफिनेटली मैं आपसे कंफर्म कहता हूँ कि आप पेशेंस के साथ क्लास को अटेंड करें। एक बार अगर क्लास नहीं याद हुआ तो दोबारा उस लेक्चर को करें, क्योंकि प्रयासों से ही जा कर के कुछ ना कुछ अच्छा हो पाएगा। तो सच्चाई को एक्सेप्ट करें, मुसीबतें जो जीवन में आती है उनको स्वीकार करें और उनके साथ अपने आप को जीने की आदत डालें। तो अगर हम उससे अपने आप को डिनाइड करेंगे, विड्रॉ करेंगे, तो डेफिनेटली हम कहीं ना कहीं रॉन्ग ट्रैक पे चले जाएंगे। तो हम लोगों को ट्रैक का महत्व समझना है और उसको एक्सेप्ट करना है। तो अब आप मुझे बताइए, साइकोलॉजिकली और मेंटली आप सब आज जो भी मैं पढ़ाऊँगा उसको ग्रहण करने के लिए कंफर्टेबल हैं?
यहाँ पे मुझे आपका फीडबैक दें, फिर मैं अपनी क्लास की शुरुआत करता हूँ। बोलिए ज़रा। शाबाश, वेरी गुड। दूसरा इम्पॉर्टेंट बात सुनिए, फंडामेंटल की जो क्लासेस अब चलेंगी, इन क्लासेस अब से, अभी तक, अब से, आज की क्लास से सुन लीजिएगा इम्पॉर्टेंट बात, आज की क्लास से, इस क्लास से नोट्स किसी को भी प्रिपेयर नहीं करना है, नोट्स नहीं बनाना है इस क्लास के बाद से। अभी तक की क्लासेस के नोट्स बनाने थे जितनी मैंने ली हैं, अब इस क्लास के, इस क्लास से लेके आगे तक की क्लासेस के नोट्स नहीं बनाने हैं, ये आपको एग्ज़ाम के बाद देखना है। अब सिर्फ और सिर्फ आपको अपना पूरा समय रिवीजन पे और लर्निंग पे लगाना है, और जितनी क्लासेस होंगी वो सिर्फ और सिर्फ डायरेक्टली आपको पीडीएफ से पढ़ना है और लेक्चर को सुनना है। अब कोई नोट्स आपको नहीं प्रिपेयर करना है। बात समझ में आ गया? अब सिर्फ और सिर्फ आपको अपना फोकस करना है तो वो करना है याद करने पे, रिवाइज करने पे, लर्निंग करने पे, आने वाले समय पे। मैंने आज से कम से कम एक महीने पहले आपको बोला था कि कब क्या करना है, कैसे करना है, वो सब कुछ आप मेरे ऊपर छोड़ दें। आपको बिल्कुल किसी चीज़ की टेंशन नहीं लेनी है, आपको सिर्फ अपना काम करना है, जो सर ने कह रखा है वो करना है, बस। इसके अलावा आपको कोई टेंशन नहीं लेनी है। तो आज से आपको नोट्स वगैरह, रिटर्न नोट्स वगैरह नहीं बनाने हैं, सिर्फ आपको पढ़ना है और लर्न करना है, और बाकी जो प्रीवियसली हो चुका है उसको रिवाइज़ करना है। सबको बिल्कुल क्लियर समझ में आ गया है? अंडरस्टैंड? पिछले जन्म में कोई पुण्य का काम किया होगा जो आप जैसा गुरु मिला। करेक्ट है Ranjana ji, thank you so much बेटा। क्लियर है सबको, अंडरस्टूड हो गया है कि हमें अब आगे का सफ़र कैसे तय करना है। एवरीवन अंडरस्टूड? यहाँ वैलिड कर दो। और कोई भी अगर कहीं भी कंफ्यूज होता है तो उसको आप लोग जवाब देंगे, उसका कंफ्यूजन दूर करेंगे, उसको बता देंगे कि सर ने आज से नोट्स वगैरह प्रिपेयर करने के लिए मना कर दिया है, अब नहीं करना है, अब सिर्फ और सिर्फ अपन को लर्निंग करना है, रिवीजन करना है और टेस्ट देना है। क्लियर? ओके, चलिए अब देखिएगा, मैं अब आपको शुरू करता हूँ सबसे पहला यूनिट, पहला चैप्टर।
सबसे पहला यूनिट जो है वो मैं आपको यही सिखाऊंगा कि केयर और केयर से रिलेटेड थ्योरीज क्या-क्या हैं और कौन-कौन सी मेडिकल फील्ड में नर्सिंग के अंदर ऐसी थ्योरीज दी गई जो केयर को डिसाइड करती है, किस क्लाइंट को किस तरह की केयर, किस तरह की प्रायोरिटी की आवश्यकता है, ये साइंटिफिक तरीके से डिसाइड होना चाहिए। यानी कि आपने सुना भी होगा आपके कॉलेज के स्तर पे कि हमारी प्रैक्टिस जो है उसमें और जो हमारी एजुकेशन है उसमें बहुत गैप है। तो हमारा नर्सिंग प्रोफेशन में कोशिश ये रहता है कि हमारी जो प्रैक्टिस है वो एविडेंस बेस्ड होनी चाहिए। ऐसा आप लोगों को सिखाया जाता है, बोला जाता है कि हमारी जितनी भी प्रैक्टिस है वो सारी प्रैक्टिस एविडेंस बेस्ड होनी चाहिए। हमें हर चीज़ का कारण पता होना चाहिए कि अच्छा हम ये कर रहे हैं और ऐसे कर रहे हैं तो हमें किसने बोला कि ये करना है और ऐसे करना है, कौन सी थ्योरी ने बोला, कौन से टीचर ने बोला, कौन से साइंटिस्ट ने बोला। क्लियर है? हम जितनी भी पढ़ाई करते हैं वो वो पढ़ाई करते हैं जो एक्सपर्ट लोगों ने हमें कहा है। उन्होंने रिसर्च की, उन्होंने अपने प्रैक्टिकल किए और तब जाके एक कंक्लूज़न निकाला और वही कंक्लूज़न आज किताबों के अंदर हम और आप पढ़ते हैं और एग्ज़ाम्स में पूछे जाते हैं। तो हर एक बात का साइंटिफिक रीज़न होता है, कारण होता है, उसी को साइंस कहते हैं। अंडरस्टैंड? अब मेरे दोस्तों हम समझें कि जो केयर आप क्लाइंट को दे रहे हैं, किस तरीके से दे रहे हैं, उसके लिए कौन सा थ्योरी है, किसने आपको बोला, इसकी वजह से आप वो केयर दे रहे हो, इसको हम कहेंगे evidence based practice. Do you understand? अभी मैंने आपको जैसे ये पिछले मेरी क्लासेस दो से ढाई महीने की क्लासेस में आपको एजुकेट किया, अब आप इसको जब प्रॉपर तरीके से हॉस्पिटल में अप्लाई करोगे तब जाकर के प्रैक्टिस और एजुकेशन के बीच का गैप समाप्त होगा। यानी आपको पढ़ा तो दिया बहुत अच्छे ढंग से, लर्न करवा दिया, उसको फॉलो करके जब आप अप्लाई करोगे तब जाकर के ये गैप ख़त्म होगा। डू यू अंडरस्टैंड एवरीवन? तो लिसन केयरफुली। सबसे पहला यूट्यूब की क्लास बनाना है, ये वाली क्लास भी नहीं नोट करनी है क्या? नहीं, ये मेरी बात कर रहा हूँ, सिर्फ मेरी क्लासेस की। पीडिया वाली क्लास, पीडिया वाले सर का काम करना है पूरा एज इट इज़, ठीक है ना। पीडिया वाले सर का पूरा काम एज इट इज़ करना है। सिर्फ मेरी क्लासेस के रिलेटेड मैं कह रहा हूँ, मेरी क्लासेस का काम अब नहीं करना है, क्योंकि सबसे बड़ा पार्ट मेरे पास है। और जो मेन क्लासेस हैं, मेरी पाँच घंटे की क्लासेस प्रेजेंट टाइम पे आपकी चलती हैं और पिछले एक महीने से चल रही हैं, पाँच घंटे रोज़ाना पढ़ते हो आप मुझे। तो ये पाँच घंटे का जो वर्क है अब ये नहीं करना है, ओके। यूट्यूब वाली क्लास जो है उसको भी शॉर्ट में लिखना है, की पॉइंट्स बना के लिखना है, पूरे पूरे क्वेश्चन नहीं लिखने हैं, ठीक है ना। सिर्फ उसका कंक्लूज़न और उसका एक्सप्लेनेशन जो मैं देता हूँ वो लिखना है बस, बाकी और किसी भी क्लास का कोई नोट्स नहीं बनाना है। समझ गए सब लोग? बोलो रंजना और महजबी खान, अब आपको समझ में आ गया सबको? Every doubt is clear now ना कि किसका क्या काम करना है, कैसे करना है। एनी मोर डाउट? ओके, ठीक है, चलिए जो जो काम मैं बोल रहा हूँ बस उसको वैसे ही करना है, ठीक है। अब देखिए रिवाइज कैसे होगा सुनील, रिवाइज कैसे होगा? रिवाइज पीडीएफ से ही करना है। बात समझ में आया? रिवाइज जो आपका पीडीएफ है उसी से करना है, ओके। और एक काम और कर दूंगा मैं अगर आप बोलो तो, अभी हमारे को यूट्यूब वाली क्लास का पीडीएफ नहीं मिलता है, क्लियर। उस क्लास को हमें पूरा अटेंड कर करके और सुन करके और कंप्लीट लर्न करना होता है। तो आपके पास मैंने सॉन्डर्स एट्थ एडिशन का बुक दे रखा है, दे रखा है सबको पीडीएफ। तो आप चाहो तो उस पीडीएफ का जो पार्ट है, जो क्वेश्चन वाला पार्ट है जो मैं करवा रहा हूँ, उसकी प्रिंट ले लो। उसकी प्रिंट लेकर के जब मैं समझाऊँ तो वहीं की वहीं उसको मार्क कर लो, ये कर सकते हो, समय बच जाएगा। जो हमारा पार्ट बचा है ना, सिर्फ जितना आपने नोट कर लिया दैट इज़ गुड। अब जो बचा है उसकी चाहो तो प्रिंट निकलवा लो, प्रिंट निकल के उसमें मार्क कर लो, क्योंकि हमें तो पता है सर क्या पढ़ा रहे हैं, कैसे पढ़ा रहे हैं। का रैशनल भी होता है आपके पास, तो रैशनल तो छोड़ो, रैशनल तो वो करना है जो मैं समझाता हूँ, ठीक है ना। ऐसे काम करना है। या इतना सा थोड़ा बहुत लिखना होता है यूट्यूब पे, कितने दस क्वेश्चन आठ क्वेश्चन रोजाना होते हैं, इससे ज़्यादा होते ही नहीं है। थोड़ा सा नोट कर लो ऐसे करके। और इनका जो रिवीजन करना है वो सारा रिवीजन आपको अपनी ऐप के अंदर जो पीडीएफ ऐड होती है सब क्लासेस की, उस पीडीएफ को इसीलिए दिया जाता है अगर आपको, ताकि रिवीजन कर सकें आप आसानी से, वरना तो नोट्स तो आप लेक्चर में से ही बना लोगे, क्लास अटेंड हो ही जाती है। फिर पीडीएफ ऐड करने की अलग से मेहनत इसलिए की जाती है ताकि आप उसमें से रिवाइज़ कर लो, उसमें से अपना फिर जब शॉर्ट टाइम पीरियड आपके पास बचे तो जल्दी जल्दी आप सीख लो। क्लियर है? अब बिल्कुल कन्फ्यूज़न दूर हो गए सबके? क्लियर? मेरा फर्स्ट डे है, कैसे कवर करूँ, टेंशन हो रहा है। टेंशन वेंशन नहीं लेना बेटा, अब ज़्यादा तो कवर नहीं होगा, ज़्यादा तो कवर नहीं होगा आपसे, लेकिन जितना हो जाए उतना कर लो, शायद उसमें से घबराओ मत, क्योंकि आप ये कह रहे हो कि आप आज से शुरू करोगे और उसको बीट करने की कोशिश कर दें हम जिसने एक महीने पहले शुरू किया, तो वो संभव नहीं है। अंधेरे में नहीं रहना है, जितना कवर हो सकता है उतना कर लो, ये आपके एफर्ट्स हैं। ठीक है, समझ में आई बात सबको? क्योंकि वो स्टूडेंट बीट नहीं होगा, किसी से भी नहीं होगा जो दो महीने से पढ़ रहा है, एक महीने से पढ़ रहा है, तो उसको हम बीट नहीं कर सकते कि हम आज गेम में एंट्री करें और आज ही हम गेम के वो सारे नियम सीख जाएं जो दो महीने से सिखाए जा रहे हैं, तो उसको कंपेयर नहीं कर सकते। तो जितना हो सकता है उतना करें। क्लियर? अब आगे देखो आप, सबसे पहले मेरे दोस्त आप समझिए कि हेल्थ का डेफिनेशन, हेल्थ क्या होता है। हेल्थ है मेरे दोस्त एक कंप्लीट स्टेट। कंप्लीट स्टेट किस चीज़ का? Physical, mental, social wellbeing and not merely the absence of disease और इन्फर्मिटी। ये आपको फर्स्ट ईयर में ही पढ़ा दिया जाता है। ओके, दूसरा इलनेस क्या होता है? A state in which a person's status, person का स्टेटस, स्टेटस क्या हो सकता है, क्या-क्या चीज़ें डिस्टर्ब हो सकती है? Physical, emotional, spiritual, developmental, intellectual, social is diminished और इम्पेयर्ड। अगर किसी को स्पिरिचुअली, डेवलपमेंटल या इंटेलेक्चुअल, फिजिकल या इमोशनली प्रॉब्लम है या सोशली प्रॉब्लम है, मीन्स वो इन डायमेंशंस में अगर अपने आप को एडजस्ट नहीं कर पा रहा है तो कहीं ना कहीं वो इल हो सकता है, उसको इलनेस कंसीडर किया जाएगा। डू यू अंडरस्टैंड? अब अभी मैं आपको बताऊं कि अगर साइंस इतनी ही पावरफुल है तो आप एक बात समझना, हम कहते हैं कि साइंस क्या है। तो यदि अगर साइंस ये नहीं मानती है कि गॉड क्या है, तो फिर साइंस के डेफिनेशन के अंदर स्पिरिचुअल वर्ड क्या कर रहा है? इस वर्ड का मतलब बताओ मुझे, ये क्या कर रहा है फिर यहाँ पर, इसका क्या काम था इन लोगों की डब्ल्यू एच ओ की डेफिनेशन में? नहीं था ना। तो स्पिरिचुअल साइंस कहता है कि स्पिरिचुअल भी कोई वैल्यू होती है। साइंस ने ये कहाँ से चुराया? साइंस ने ये वहीं से चुराया। तो भाई स्पिरिचुअल भी कोई चीज़ होती है। फिर साइंस ये क्यों कह रहा है कि अगर स्पिरिचुअली कोई व्यक्ति परफेक्ट नहीं है या नहीं मेंटेन कर रहा है या डिस्टर्ब्ड है तो वो व्यक्ति इलनेस कहलाएगा। तो फिर क्यों ऐसा कहा जाता है कि अगर किसी को भूत लगा हुआ है, भूत का मतलब होता है नेगेटिव एनर्जी। क्या होता है? Negative energy. हम जब नेगेटिव एनर्जी के शिकार हो जाते हैं तो उस कंडीशन में मेरे दोस्त साइंस ने क्या कंसीडर किया? साइंस ने भी इसको इलनेस कंसीडर किया है। साइंस खुद कहता है कि यदि स्पिरिचुअली कोई परफेक्ट नहीं है, स्पिरिचुअली किसी को कोई समस्या है, तो वो समस्या भी बीमारी में ही कंसीडर होती है, इलनेस में ही कंसीडर होती है। You understand everyone? तो आप साइंस से पूछो कि स्पिरिचुअली साइंटिफिक है कि नहीं है, क्या चीज़ें साइंटिफिक है स्पिरिचुअली, या साइंस से पूछो कि स्पिरिचुअल क्या होता है, तो they does not have any answer, कोई जवाब नहीं है। तो why they are include this term in their definition? तो हम अगला क्वेश्चन पूछेंगे कि फिर आपने आपकी डेफिनेशन में इसको क्यों इंक्लूड किया, जब आपको इस पर बिलीव ही नहीं है तो आपने इसको क्यों इंक्लूड किया? तो my dear student that have a great value. और हम ये कहते हैं कि हमारी खाली हर इंसान सर डब्ल्यू एच ओ ने हटा दिया है स्पिरिचुअल को हेल्थ की डेफिनेशन से। गुरुजी हेल्थ की डेफिनेशन से हटा दिया ना, लेकिन यहाँ इलनेस की डेफिनेशन में तो है, इलनेस की डेफिनेशन में तो है। अब हटा दिया है, चेंज कर दिया है, तो वो टेंशन में आकर के कुछ डिसीजन ले ले, वो बात अलग है कि बाद में हमारी चीज़ सच्चाई सामने आए, हमारे को उस पर सवाल खड़े हो जाएं, फिर उसके बाद हम किसी चीज़ को करेक्ट कर दें, हटा दें, कुछ कर दें, वो अलग चीज़ है, ठीक है ना। लेकिन सच्चाई तो वो है जो इंसान उसको पहले इतने सालों से अब इतनी चीज़ों को यूज़ कर रहा है तो I think you are understanding what I I want to say you कि सच्चाई तो वही है, चाहे उससे हम डिनाइड कर दें, मना कर दें तो वो बात अलग है। क्लियर हो गया कि नहीं हुआ सबको अब? तो spiritual have a great value in the person's life. और आप जानते हो कि एक भी ऐसा इंसान बताओ पूरे वर्ल्ड में, जैसे अलग-अलग कंट्रीज़ हैं, चाइनीज़ हैं, अमेरिकन है, कनाडा है, पाकिस्तान है, इंडिया है, अलग-अलग रिलीजन्स हैं, तो क्या ये बताओ मुझे ऐसी कोई कम्युनिटी है, ऐसी कोई पॉपुलेशन है दुनिया में, ऐसा कोई व्यक्ति है जिसका अपना रिलीजन का कोई स्पिरिचुअल वैल्यू ना हो? हर एक व्यक्ति का कोई ना कोई रिलीजन है, हर एक व्यक्ति का कोई ना कोई स्पिरिचुअल है, है ना, मानता है वो, हर पर्सन मानता है, चाहे किसी भी कंट्री में रहता हो। तो फिर वो हेल्थ को अफेक्ट क्यों नहीं करता होगा? और फिर साइंस को उस पर बिलीव क्यों नहीं करना चाहिए जिसको पूरी दुनिया की पॉपुलेशन मानती है? तो साइंस उसे क्यों नहीं माने? मानना पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? भाई एक पर्टिकुलर एक इंसान भी तो बताएं आप, मतलब एक ऐसा समुदाय भी तो बताएं, कम्युनिटी भी तो बताएं, they does not have any spiritual values. हर एक की स्पिरिचुअल वैल्यूज़ हैं। यू सुनो, चाहे से मुस्लिम हैं, चाहे हिंदूज़ हैं, चाहे जैन हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, अमेरिकन हैं, कोई भी हैं, हर एक रिलीजन का अपना खुद का अलग पैटर्न का स्पिरिचुअल वैल्यू है। ये सुनो, तो जब इतने लोग किसी चीज़ को फॉलो करते हैं तो कहीं ना कहीं उसमें कुछ ना कुछ तो है, इसीलिए तो इतने लोग फॉलो करते हैं, अदरवाइज़ क्यों करते? अगर उसमें कुछ भी वैल्यू नहीं होती या उसका कोई महत्व नहीं होता तो इतने लोग क्यों मानते? थोड़े बहुत मान लेते। I think everyone understood. तो अगर हटा दिया डब्ल्यू एच ओ ने तो फिर शामिल कर लेना चाहिए, सच्चाई वही है। क्लियर है दोस्तों? बोलिए ज़रा, बात से सहमत हो, कुछ गलत तो नहीं कहा? अरे बात एवरीवन अंडरस्टूड, स्टिल क्लियर है? तो दोनों डेफिनेशंस क्लियर हुआ। अब हम आगे बढ़ते हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारी इस क्लास का। हमारी इस क्लास को अच्छा बनाएगा और इम्पॉर्टेंट बनाएगा ये। आपको ये फॉन्ट दिख तो रहे हैं ना, छोटे-छोटे जो लिखे हैं, देखने में थोड़ी तकलीफ आपको हो सकती है, लेकिन ठीक है, मैं समझाऊंगा। सबसे पहले जब व्यक्ति अपने जीवन में आगे बढ़ता है तो उसकी आवश्यकताएं होती हैं। उन आवश्यकताओं को एक पिरामिड के रूप में अरेंज करके बताने वाले साइंटिस्ट थे अब्राहम मैस्लो। अंडरस्टैंड? क्लियर हुआ? <laughs> भूत होते हैं क्या? क्लियर कीजिए, आज तक नहीं समझ पाए। भूत का मतलब होता है एनर्जी, नेगेटिव एनर्जी। अंडरस्टैंड? जैसे कि तुम लोग बोलो तो चर्चा करूं इस टॉपिक पे, वरना पढ़ाऊं नहीं तो आधे बच्चे बोलेंगे कि यार ये सर पता नहीं पढ़ा तो नहीं रहे, हमारा एग्ज़ाम पास आ रहा है। जैसा तुम बोलो, मैं तो आप लोगों से पूछ रहा हूँ, आप लोग कहो तो मैं इसका रंजना का सवाल का जवाब दे दूँ, और आप बोलो तो मैं मैस्लो की थ्योरी पढ़ाऊँ आपको, जैसा तुम कहो। क्या करना है जल्दी बोलो, क्योंकि वो दस मिनट तो लेगा कंफर्म है। चलो तो काफ़ी लोग सुनना चाहते हैं तो सुन लो। देखो एक और बात बताता हूँ, पूरी दुनिया में अभी समझाता हूँ आपको कि क्या होता है क्या नहीं होता है, ठीक है, इस पे चर्चा की जाए। हाँ ठीक है, अब बताता हूँ, सुनो। देखो पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया, पूरा ब्रह्मांड, यूनिवर्स, एनर्जी का सिर्फ एकमात्र सोर्स है, वो है मेरे दोस्त सनलाइट। अंडरस्टैंड? अगर मैं अब आपसे कहता हूं कि साइंस में अगर इतनी पावर है तो आज तक अपना खुद का आर्टिफिशियल एनर्जी क्यों नहीं बना पाया? नहीं बना पाया, ये आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूँ। साइंस या साइंटिस्ट आज तक अपना खुद का एनर्जी नहीं बना पाया। लेकिन चाहते तो लेबोरेटरी के अंदर जैसे वैक्सीन बनाई, केमिकल रिएक्शन करवा के एनर्जी बना लेते, पूरी दुनिया की समस्या सॉल्व हो जाती। लेकिन मेरे दोस्त आज भी पूरा विश्व सिर्फ एक ही एनर्जी सोर्स पे डिपेंड है, और वो है नेचुरल सोर्स सनलाइट। उससे एनर्जी आती है पेड़ पौधों के अंदर, पेड़ पौधों को खा करके, सब्जियों को खा करके एनर्जी आती है अदर जितने भी जीव हैं उनके अंदर, बाकी हमारे अंदर। मान लो अब हमारे अंदर हमने जो खाना खाया, गेहूं खाया, चपाती खाई, कोई भी नॉन वेजिटेरियन ने कोई भी चीज़ खाई, उससे वो एनर्जी कहाँ आ चुकी है? हमारे अंदर।
सबसे पहले एनर्जी किसने सन से रिसीव की? प्लांट्स ने। प्लांट्स से वो एनर्जी हमारे अंदर आ गया। हम लोगों ने उस एनर्जी का इस्तेमाल करते हैं, हम हमारी उस एनर्जी का इस्तेमाल करते हैं। अपनी बात समझो आप। वो एनर्जी, जैसे मैं आज मेरी एनर्जी, जैसे मैंने ब्रेकफास्ट किया और करके मेरी एनर्जी का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ पढ़ाने में, तो साइंटिस्ट, दूसरे साइंटिस्ट ने ये कहा कि एनर्जी को सिर्फ और सिर्फ कन्वर्ट किया जा सकता है, एक रूप से दूसरे रूप में बदला जा सकता है, लेकिन नष्ट नहीं किया जा सकता। ऐसा कोई तरीका आज तक नहीं है जिससे कि एनर्जी को नष्ट किया जा सके। एनर्जी कभी नष्ट नहीं होती है, सिर्फ एक रूप से दूसरे रूप में कन्वर्ट हो सकती है। One form to change into another form, that is the proved approved by the science. Yes और नो? तो मेरे दोस्त, अब मेरे अंदर एनर्जी आया, मैंने जो भी खाया पिया उससे एनर्जी आया। वो एनर्जी मैं कहाँ स्पेंड कर रहा हूँ, किस पे स्पेंड कर रहा हूँ, किस काम पे खर्च कर रहा हूँ, तो वो खर्च कर रहा हूँ मतलब मेरे अंदर से एक एनर्जी रिलीज हो रही है, एक वेव्स रिलीज हो रही हैं जो आप तक पहुँच रही हैं, इस ब्रह्मांड के अंदर रिलीज हो रही हैं। ऐसे हर जीव सनलाइट से एनर्जी लेता है, एनर्जी को लेकर यूज़ करता है, यूज़ करता है तो उसकी बॉडी से फिर वो एनर्जी एटमॉस्फेयर में, यूनिवर्स के अंदर रिलीज़ होती है। रिलीज़ होकर के वो स्टोर होती रहती है। क्यों स्टोर कह रहा हूं मैं? क्योंकि एनर्जी को नष्ट नहीं किया जा सकता है, वो किसी ना किसी फॉर्म में चेंज होकर के और स्टोर होती रहती है। जब वो एनर्जी बहुत ज़्यादा हो जाती है तो वो आपको सक्सेस बना देती है, आपका रिजल्ट पॉजिटिव आ जाता है। जब किसी के गलत कर्मों की एनर्जी बहुत ज़्यादा हो जाती है तो वो एनर्जी उसी पे इम्पैक्ट डालती है और वापस उसको सजा देती है और उससे वो व्यक्ति जो है उसका विनाश हो जाता है। दूसरी बात आपने सुना है, न्यूटन भाई साहब ने कहा हमसे तीसरे नियम के अंदर, न्यूटन के तीन लॉ हैं, तीसरे नियम में बोला कि हर क्रिया की प्रतिक्रिया होती है, हर क्रिया की, एवरी एक्शन का रिएक्शन होता ही होता है। तो जो एक्शन मैं कर रहा हूं ये पढ़ा करके, जो एनर्जी मैं रिलीज कर रहा हूं इस यूनिवर्स के अंदर, वो एनर्जी एक ना एक दिन वापस लौट करके आती है। उसी एनर्जी को हम फल कहते हैं, परिणाम कहते हैं। तो जो एनर्जी यहाँ से रिलीज हो रहा है वो नष्ट नहीं हो सकता, कहीं ना कहीं स्टोर होता है।
वो स्टोर होकर के जब वो एनर्जी बहुत ज़्यादा हो जाता है तो वो हमारी हेल्थ को, हमारी लाइफ को, हमारे रिजल्ट को वापस अफेक्ट करता है, यानी वही एनर्जी का प्रतिक्रिया हम लोगों को फिर से मिलता है। कहते हैं ना, अच्छे कर्मों का सब कुछ हमारे जो स्पिरिचुअल हैं वो ही बता के गए, साइंस केवल इनका प्रैक्टिकली प्रूफ कर रहा है। जो साइंस सिद्ध कर लेता है, जो साइंस से प्रूफ हो जाता है उसको साइंस कह देते हैं, जो नहीं होता है उसको अभी भी ये लोग अंधविश्वास कह देते हैं। अंडरस्टैंड? मैं कोई साइंस का दुश्मन नहीं हूँ, लेकिन जितना मैंने समझा है मैं वो बातें रियलिटी मेरे स्टूडेंट्स के साथ शेयर कर रहा हूँ। जो हम प्रूफ कर लेते हैं उसको हम कह देते हैं ये साइंस है। जो हम प्रूफ नहीं कर पाए अभी तक उसको हम कह देते हैं कि साहब ये अंधविश्वास है। तो चलो अच्छी बात है। तो मेरे दोस्त, हम कह रहे हैं कि वही एनर्जी हमारी बॉडी को इम्पैक्ट करती है, हमारी लाइफ को इम्पैक्ट करती है कि हमने किस दिशा में उस एनर्जी का, जो सनलाइट से हमने एनर्जी ली, रोज़ ले रहे हैं हम, उस ली हुई एनर्जी का हम किस दिशा में इस्तेमाल कर रहे हैं, वही पार्ट आपका स्ट्रोंग हो जाएगा और वही पार्ट से आपको जो भी उचित परिणाम मिलता होगा वो परिणाम आपको मिलेगा। उसको न्यूटन ने कहा प्रतिक्रिया। क्या बोला? प्रतिक्रिया, रिएक्शन, एक्शन का reaction. Do you understand everyone? अब हम आपसे ये कह रहे हैं कि जब बहुत सारे लोग आपके बारे में अच्छा सोचेंगे तो आपकी जीवन जो है अपर क्लास बनने लग जाएगी। क्यों बनने लग जाएगी? क्योंकि बहुत सारे लोग आपके लिए पॉजिटिव एनर्जी रिलीज कर रहे हैं। यदि बहुत सारे लोग आपके लिए नेगेटिव सोचेंगे तो बहुत सारे लोग आपके लिए नेगेटिव एनर्जी रिलीज कर रहे हैं। वो नेगेटिव एनर्जी जो आपके लिए रिलीज की जा रही है वो आपकी हेल्थ को, आपकी लाइफ को इम्पैक्ट करती है, क्योंकि एनर्जी को नष्ट नहीं किया जा सकता है। और वही एनर्जी मेरे दोस्तों, वही नेगेटिव एनर्जी हमारे शास्त्रों के अंदर भूत के रूप में देखी जाती है, जिसको हम भूत कहते थे, हमारे शास्त्र भूत कहते थे, यानी नेगेटिव एनर्जी कहते थे। साइंस उसको आज एनर्जी कहता है। बस समझ में आया सबको कि जीवन कैसे अफेक्ट होता है और किस तरह से एनर्जी का साइकिल चलता है, जिसको इकोसिस्टम हम कहते हैं। यानी कि इकोसिस्टम, इकोसिस्टम चल रहा है। इकोसिस्टम मतलब एक stage जो है वो दूसरी stage पे डिपेंड होती है, और इस तरह से जब इंसान मरता है तो वापस से वो सारा की सारा ही कंप्लीटली वापस इस यूनिवर्स के अंदर मिक्स हो जाता है, कुदरत में मिक्स हो जाता है। डू यू अंडरस्टैंड एवरीवन? बोलो जरा आप।
क्रिस्टल क्लियर हो गया? बाबा लोगों के पास नहीं जाना चाहिए, आप अपने बाबा खुद हैं। ये सामने टीचर खड़ा है, इस टीचर से बेटर एक्सप्लेनेशन आपको कोई नहीं बताएगा। किसी के चक्कर में कुछ भी नहीं पढ़ना है, किसी के चक्कर में कुछ भी नहीं पढ़ना है, सब फेकम फेक होते हैं, ठीक है। आपको साइंटिफिक तरीके से जो जानकारी मैं दे रहा हूँ वही जानकारी आपको अपने जीवन में इस्तेमाल करनी है, अपने आप को इम्प्रूव करने के लिए। जो हमारे प्रीवियस चीज़ें हैं ना, उनको हम अपने लाइफ में उतारें और उनको समझें और सीखें, समझ करके और अप्लाई करें और अप्लाई करके अपने जीवन को आगे बढ़ाएं। कि कोई भी ऐसा पर्सन नहीं है इसके अलावा जो आपकी लाइफ में कुछ ऐसा कर देगा जिससे कि आप बहुत, आपका भविष्य बन जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं। बस करना है, ईश्वर है और आध्यात्म है और स्पिरिचुअल है, उनको समझो। क्योंकि मैं ये भी जानता हूँ कि आज के लोगों की तुलना में आज से 400-500 साल या हज़ारों साल पहले जो लोग थे, उन लोगों का आईक्यू हम लोगों से बहुत अपर क्लास था, बहुत ही ज़्यादा, जिसकी मैं कल्पना भी नहीं कर सकता। हमारे आईक्यू से उन लोगों का आईक्यू बहुत अपर क्लास था। उनके पास साइंस नहीं थी, फिर भी उनका हर काम साइंटिफिक है। हमारे पास साइंस है, फिर भी हमारा काम साइंटिफिक नहीं है। आप तो एक ही चीज़ देख लेना कि आज से 100-200 साल पहले बनाई हुई इमारत ज़्यादा बेस्ट है या आज बनाई हुई कोई इमारत ज़्यादा बेस्ट है, ये आप डिफरेंस करके देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा। तो मैं तो भाई साहब जो आज से सैकड़ों सालों पहले वाले जो लोग कुछ बातें बता के गए दुनिया को, उन बातों को मैं इग्नोर नहीं कर सकता, क्योंकि उनका आईक्यू बहुत हाई क्लास था, हमारा आईक्यू बहुत कम है, बहुत कम है, शून्य के बराबर भी नहीं है। उनकी साइंस उस टाइम साइंस नहीं थी, फिर भी उनका हर काम साइंटिफिक है। आज साइंस है, फिर भी आप देखोगे कि साइंटिफिक बहुत कम काम होते हैं, फिर भी नहीं होते। तो मैं तो इस चीज़ को इग्नोर नहीं कर सकता। आप, आपसे मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप मेरी बातों से सहमत हों, लेकिन ये मेरा अनुभव है, मेरी बातें हैं, मेरा जीवन का प्रैक्टिकली अनुभव है, ये मैं फॉलो करता हूँ। आप करें तो आपकी इच्छा, नहीं करें तो उसमें आपकी, मेरे, मेरा कोई आपसे ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि मेरे थॉट्स को आप अपनाओ अपने जीवन में, मत अपनाओ। मैंने प्रैक्टिकली साइंटिफिक तरीके से आपको समझाया कि वाकई में एनर्जी साइकिल कैसे चलता है, हमारी लाइफ कैसे चलती है, उसका अगर आप इस्तेमाल करो लाइफ के अंदर तो शायद आपके जीवन में कुछ चेंज आए। ओके, तो वो आपकी मर्जी है। बाकी मैं इतना कहूँगा कि आई थिंक जो मैंने समझाया है कम से कम आपको बहुत कुछ क्लियर हुआ होगा, समझ में आया होगा। बाकी आगे और जैसे जैसे टाइम मिलेगा मैं समझाता जाऊँगा। कभी इस तरह के टॉपिक्स आप पूछेंगे तो मैं उन पे बहुत डिटेल में आपको समझाऊँगा। क्लियर है बेटा?
ओके ठीक है, अब बढ़ूँ मैं आगे। हाँ, इजिप्ट्स के पिरामिड्स का भी जवाब नहीं है आज तो साइंस के पास। आप तो इसी बात का जवाब दे दो मुझे, इजिप्ट्स के पिरामिड्स का जवाब नहीं है, लोह स्तंभ का जवाब नहीं है। उस टाइम आज भी साइंस को ये नहीं पता कि उसमें ऐसा कौन सा लोह स्तंभ के अंदर ऐसा कौन सा केमिकल है कि उसमें आज तक भी जंग नहीं लगता है। इजिप्ट्स के पिरामिड जो खोज रहे हैं हम लोग, जिनमें जो डेड बॉडीज़ निकल रही हैं, वो डेड बॉडीज़ सैकड़ों सालों में भी क्यों नहीं सड़ी, उनमें ऐसा क्या डाला था उन लोगों ने कि अभी तक वो डेड बॉडी नहीं सड़ी सड़ी है, वैसी की वैसी पिरामिड के अंदर निकलती है। साइंस के पास इसका कुछ अता पता नहीं है। तो आप भी इस चीज़ को, मैंने तो एक्सेप्ट कर लिया, आप भी इसको एक्सेप्ट कर लो कि उन लोगों के पास क्या नॉलेज था, क्या ज्ञान था। ना इतना आप जानते हो मेडिसिनल वैल्यू कुछ भी नहीं थी, लेकिन फिर भी एक और सच्चाई बताता हूँ, उन लोगों के पास कोई हॉस्पिटल नहीं थे, कोई एलोपैथिक दवाइयाँ नहीं थी, कोई पैरासीटामोल नहीं थी, कोई डाइक्लोफेनेक नहीं थी, कोई एजिथ्रोमाइसिन नहीं थी, फिर भी उन लोगों की लाइफ सौ से ज़्यादा हुआ करती थी, सौ साल से ज़्यादा। आज हमारे पास सब कुछ है, फिर भी हमारी लाइफ साठ पे आके अटक गई ना। सच्चाई है कि नहीं है? हमारी लाइफ फिर भी साठ पचास इस पे आके अटक गई ना। उन लोगों के पास कुछ भी मेडिसिन नहीं थी, कोई अस्पताल नहीं थे, कोई AIIMS नहीं थे उनके पास, लेकिन फिर भी उनकी लाइफ सौ से भी ज़्यादा होती थी ना, होती थी नहीं होती थी। तो उनका भाई साहब मैं नहीं कल्पना कर सकता कि वो लोग कौन थे, क्या थे, उनका आईक्यू क्या हुआ करता था। आज की तारीख में वो कल्पना करना संभव नहीं है। बस हम तो उसमें से थोड़ा बहुत जो उन्होंने ज्ञान दिया, जितना सा हम अर्जित कर सकते हैं उसको पढ़ करके, समझ करके और कुछ अपने जीवन में अप्लाई करने की कोशिश कर रहे हैं। नहीं भी करोगे तो भी कोई फोर्स तो कर नहीं रहा। वो इच्छा है इंसान की कि वो उसको समझता है कि नहीं समझता है, नहीं समझे तो भी कोई फोर्स नहीं कर रहा है। क्लियर हो गया क्या सुनो? <laughs> अच्छा रवि, मैं सर आपका फुल बैच ज्वाइन करूँगा तब सारी बातें सीखूँगा। हाँ, उसमें तो आप एक साल तक सीखोगे मेरे साथ में, फुल बैच के अंदर तो एक साल तक सारी बातें सीख जाओगे, क्योंकि रोज़ाना कुछ ना कुछ ज्ञान मिलता है। ठीक है, आप पढ़ाऊँ आपकी कोई इच्छा का, क्योंकि आप बहुत सम्मान से मुझसे कोई सवाल करते हो तो मैं आपकी इच्छा को मार भी नहीं सकता, आपका जवाब देना भी पड़ता है। ठीक है बेटा, अब पढ़ाऊँ मैं?
सुन लो अब। अब सुनो मैस्लो का पिरामिड। मैस्लो के पिरामिड में सबसे पहला stage, यानी कि हर व्यक्ति जो है अपनी फिजियोलॉजिकल नीड्स पूरी करने की कोशिश करता है। सबसे पहला stage होता है मेरे दोस्त फिजियोलॉजिकल नीड। अब फिजियोलॉजिकल नीड में क्या-क्या आता है ये सुनो आप। फिजियोलॉजिकल नीड यानी कि शरीर का फिजियोलॉजी प्रॉपर चलता रहे, इसके लिए आवश्यक कंपोनेंट्स को मैस्लो, अब्राहम मैस्लो भाई साहब ने फिजियोलॉजिकल नीड्स के अंदर रखा है। तो क्या-क्या होती है बेसिक फंडामेंटल नीड्स भी इनको आप कह सकते हो। क्या कह सकते हो? तो बेसिक फंडामेंटल नीड्स भी इनको आप कह सकते हो। ठीक है, इसमें क्या-क्या आता है मेरे दोस्तों? इसमें फूड आता है। क्या आता है? सबसे पहले फूड। इसमें वाटर आता है, पानी आता है। Okay, food, water, air, air, sleep, understand, exercise, exercise, इसके बाद एलिमिनेशन, शेल्टर, एलिमिनेशन, शेल्टर यानी कि रहने के लिए व्यवस्था, और सेक्सुअल एक्सप्रेशन, सेक्सुअल नीड्स। तो मेरे साथ एक बार रिपीट करो आप लोग। सबसे पहला स्तर जो बताया मैस्लो ने, अब्राहम मैस्लो ने, वो बताया फिजियोलॉजिकल नीड या बेसिक फंडामेंटल नीड, जिसमें कि व्यक्ति की कौन-कौन सी आवश्यकताओं को शामिल किया, किसी भी पर्सन की फूड से रिलेटेड, वाटर से related, air, sleep, exercise, elimination, shelter, sexual needs. अब जो इनमें से क्वेश्चंस आएंगे वो क्वेश्चंस आएंगे, एमसीक्यूज कैसे पूछे जाएंगे आपसे, ऐसा नहीं पूछेगा डायरेक्ट, ऐसा डायरेक्ट नहीं पूछेगा आपसे। जो एमसीक्यूज पूछे जाएंगे वो इन सब के एग्जाम्पल्स दिए जाएंगे और पूछा जाएगा छाट कर बताइए कौन सा एग्जाम्पल बेसिक नीड से रिलेटेड है। एयर का मतलब है मेरे दोस्त ऑक्सीजन। क्या है? ऑक्सीजन। तो पहला स्तर सबको बिल्कुल क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? खाली यार इंसान, अब तेरे सवाल का जवाब बाद में दूंगा बेटा, अब मेरे को पढ़ाने दे, ठीक है ना, बाद में किसी दिन ऐसा माहौल बनेगा तब पूछना। बिल्कुल क्लियर हो गया ये?
सबको अंडरस्टूड हो गया। इनके एग्जाम्पल से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे। जैसे आपसे ये कहा जाएगा कि एक व्यक्ति जो ये कह रहा है कि उसको रोज़ाना छः घंटे सोना चाहिए, वो आपसे नींद की डिमांड कर रहा है, बताइए वो कौन सी मैस्लो हायरार्की के अकॉर्डिंग कौन सी नीड है, ऐसा क्वेश्चन किया जाएगा। एक व्यक्ति जो आ, आप जब पेशेंट केयर प्रोवाइड कर रहे हो तो आप उसका यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस का पेशेंट था, यूरिनेशन नहीं कर पा रहा था, तो आप उसको कैथेटराइज करके यूरिनेट करवा रहे हो, बताइए ये उसकी कौन सी नीड है। इस इस तरीके के एग्जाम्पल्स अभी क्वेश्चन से आगे उन सब में आपको ये समझने को मिलेगा। तो क्लियर हो गया है दोस्त सबको। दूसरी बात, सेकंड हमारे पास जो नीड आती है नंबर टू मैस्लो हायरार्की के हिसाब से, वो है सेफ्टी नीड। कौन सा नीड? Safety and security. अब कभी भी ऐसा क्वेश्चन आता है कि आप एक सीजर के पेशेंट को, देखना क्वेश्चन कैसे बनता है, एक सीजर के पेशेंट को आप जब केयर प्रोवाइड कर रहे हो तो आपने साइड रेल्स को अप कर दिया है, बताइए ऐसा करने से आप मैस्लो हायरार्की के अकॉर्डिंग पेशेंट की कौन सी नीड्स को फुलफिल कर रहे हैं। ऐसा एक क्लाइंट जिसको हाइपोटेंशन है, बेड से उतरते वक्त आपने उसको इंस्ट्रक्शन दिया कि डायरेक्टली ना उतरें, पहले बेड पे साइड में बैठें फिर आराम से उतरें, क्योंकि उसको हाइपोटेंशन के कारण डिजीनेस हो रहा था। बताइए आप कौन सी नीड को फुलफिल करने की कोशिश कर रहे हैं। तो आपको पता है कि सब सेफ्टी सिक्योरिटी से रिलेटेड जो भी एग्जाम्पल्स होंगे वो सारे। तो हमें बस ये समझ हमारे अंदर डेवलप करनी है कि कौन सा ऑप्शन किस तरह की बात कर रहा है, सेफ्टी सिक्योरिटी की क्या बात कर रहा है, ये सब। I think everyone understood ना बच्चों, बात समझ पा रहे हो? मतलब फंडा को समझना है अपने को, और मैं दो ही सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ इसलिए याद रखो ये दो ही सब्जेक्ट आपकी लाइफ चेंज करते हैं, कंपटीशन चेंज करते हैं। मेडिकल सर्जिकल पूरा डिजीज पोर्शन, सारे सिस्टम पूरी बॉडी की, एनाटॉमी पूरी बॉडी की, और दूसरा फंडामेंटल। बस ये दो सब्जेक्ट हैं जो पूरी नर्सिंग का आधार है। मतलब यूँ समझो कि साठ से सत्तर परसेंट नर्सिंग सीख जाओगे आप ये दो सब्जेक्ट पे कमांड आते ही। और मेरी आदत है मैं बड़े रिलैक्स तरीके से ही पढ़ाता हूँ, मेरे को कोई जल्दबाजी नहीं है जीवन में, क्योंकि मेरे लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है आपको सिखाना, और इसलिए आपसे हर शब्द के बाद पूछा जाता है। क्लियर हो गया कि नहीं हुआ है? अंडरस्टूड है सबको? तो सेफ्टी सिक्योरिटी में क्या क्या आएगा? Need at this level are for avoiding the harm. जैसे कोई ऑप्शन ऐसा है जिसमें कोई हार्म अवॉइड करने से रिलेटेड आपसे पूछा जा रहा है, जैसे कि हमने कहा साइड रेल्स को अपर कर दो ताकि पेशेंट कहीं फॉल ना हो जाए, गिर ना जाए। दूसरा सेकंड आपको दिखेगा फिजिकल सेफ्टी।
देन मेंटेनिंग कंफर्ट, तो आप कंफर्ट को भी इसी के अंदर इंक्लूड करो। कभी आपसे कहा जाए बेड का कंफर्ट तो ऑप्शन आएगा तो वो इसी में इंक्लूड होगा। दूसरा ऑर्डर, कुछ भी इसके लिए प्रेस्क्राइब किया गया तो वो भी इसी के मेडिकेशन ऑर्डर हो सकता है, मेडिकेशन ऑर्डर। ओके, दो बार वेरीफाई करना चाहिए, आपको सिखाया था मैंने, टेलीफोनिक ऑर्डर्स को दो बार वेरीफाई करना चाहिए, तो वो भी इसी के अंदर आएगा सेफ्टी सिक्योरिटी में। स्ट्रक्चर यानी कि प्रॉपर केयर प्रोवाइड करते टाइम आपको हर जैसे कैथेटर है, आईवी स्टैंड है, everything should be planned in proper manner, सही स्ट्रक्चर के अंदर ये सब होना चाहिए। फिजिकल सेफ्टी, फिजिकल सेफ्टी से रिलेटेड अगर कोई भी ऑप्शन आपसे पूछा जाए तो मेरे दोस्त वो ऑप्शन भी इसी के अंदर आएगा। आप किसी की फ्रीडम से रिलेटेड बात करो, किससे रिलेटेड? फ्रीडम फ्रॉम फियर, डर, फ्रीडम से रिलेटेड या टेंशन से रिलेटेड फ्रीडम की बात करो तो वो भी सेफ्टी सिक्योरिटी के अंदर ही आएगा। कोई ऑप्शन ऐसा दे दिया जाए जिसमें किसकी बात हो रही हो, फ्रीडम की, और या फिर प्रोटेक्शन की बात हो रही है, तो वो भी किसके अंदर आएगा मेरे दोस्त, इसी वाली नीड के अंदर आएगा। क्रिस्टल क्लियर हो गया कि नहीं हुआ दोनों पार्ट? सबसे पहला वाला कि ऑप्शंस में क्या-क्या आपको क्वेश्चंस के अंदर एग्जाम्पल देखने को मिलेंगे, इनसे संबंधित एग्जाम्पल। तो आंसर क्या आएगा, फर्स्ट वाला need, physiological need, first level, first level need. Second level need होती है सेफ्टी और सिक्योरिटी, तो उसके अंदर क्या-क्या ऑप्शंस में देखने को मिलेगा। अगर ये सब ऑप्शंस के अंदर आपको एग्जाम्पल, इनके एग्जाम्पल, इनको मेंटेन करने वाले एग्जाम्पल अगर पूछे जाएंगे तो आंसर क्या देना है फिर, सेफ्टी और सिक्योरिटी। क्रिस्टल क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? बिल्कुल अंडरस्टूड हो गया ना? बोलिए जरा, हो गया? यहां तक परफेक्ट है मामला, क्लियर?
औसल हो ना पाए कदम ना तेरे पल। साइकेट्रिक तो पढ़ा दी ना बेटा, साइकेट्रिक यूट्यूब वाली जो पढ़ाई ना उसको कंप्लीट कर लो, है ना, काफ़ी इनफ है वो, बहुत सफिशियंट है, उससे ज़्यादा साइकेट्रिक की ज़रूरत नहीं है। सबसे ज़्यादा अभी इम्पोर्टेंट ज़रूरत है आपको फंडा की। अब देखो दोनों बातें क्लियर हो गई। दो लेवल समझ में आ गया ना बेटा?
अब देखिए आप नंबर थर्ड, तीसरा लेवल जो हमारा यहाँ पर होता है मैस्लो हायरार्की के अंदर, वो होता है लव एंड बिलोंगिंग। क्या होता है बेटा? लव एंड बिलोंगिंग्स। ठीक, अब जिसकी बेसिक फिजियोलॉजिकल नीड्स भी पूरी हो जाए, जिसकी सेफ्टी सिक्योरिटी की भी नीड पूरी हो जाए, तो तीसरी बात क्या आती है? तीसरी बात आती है साइकोलॉजिकल सपोर्ट। जैसे हम पेशेंट केयर कर रहे हैं तो सबसे पहले फिजिको फिजियोलॉजिकल नीड्स को मेंटेन करते हैं। जैसे बॉडी में फ्लूइड की ज़रूरत है तो फ्लूइड देंगे आप, यूरिन पास करवाना है तो आप वो ध्यान रखेंगे, ऑक्सीजन की ज़रूरत है तो वो आप ध्यान रखेंगे, न्यूट्रिशन मेंटेन करना है तो न्यूट्रिशन का ध्यान रखेंगे। तो जैसे ही फिजियोलॉजिकल नीड्स कंप्लीट होती है, फिर आती है पेशेंट के नंबर टू पे सेफ्टी। क्लियर है? तो सेफ्टी में जो जो भी हो सकता है, जैसे आईवी प्रिक करते समय आप प्रॉपर स्टैंडर्ड प्रिकॉशंस फॉलो करें, इन्फेक्शन कंट्रोल मेजर्स के लिए फॉलो करें। तो इन्फेक्शन कंट्रोल का ध्यान रखना मतलब किस तरह की नीड हो गई है? सेफ्टी। अंडरस्टैंड? तो आप ये ध्यान रखो। तो जैसे मैं कह दूं यहाँ पर लिख करके इन्फेक्शन कंट्रोल, ओके, पेशेंट को जैसे आइसोलेट किया आपने, लोगों को आइसोलेट किया, तो आइसोलेट किया तो वो कौन सी नीड हो गई? जैसे आइसोलेट किया ताकि इन्फेक्शन ना हो, तो वो कौन सी नीड हो गई? सेफ्टी। अंडरस्टैंड? तो ऐसा कोई भी हमारा इंटरवेंशन हॉस्पिटल के अंदर जो पेशेंट की सेफ्टी को मेंटेन करता है, पेशेंट की सिक्योरिटी को मेंटेन करता है, वो सेफ्टी नीड के अंदर कंसीडर करना है आपको। क्लियर है? कर लोगे ना अब? सेफ्टी नीड के जितने एग्जाम्पल्स दे दिए जाएं, कुछ भी दे दिया जाए, आपको प्रॉपर समझ में आ जाएगा कि ये क्या बात कर रहा है। तीसरे लेवल पे जब हम, तो मैं आपको यहाँ पर फिर से लिखता हूँ, during patient care, during patient care, patient care करते समय सबसे पहले नंबर पे हम उसको फिजियोलॉजिकल नीड्स को पूरा करवाते हैं, ये पूरा करवाते हैं।
करवाते हैं या प्रायोरिटी देते हैं, या प्रायोरिटी देते हैं। ठीक है, प्रायोरिटीज चूज करने का तरीका भी मैस्लो ने सिखाया है, यानी पेशेंट केयर करते समय। नंबर टू पर हम सेफ्टी को प्रायोरिटी देते हैं। ठीक, नंबर तीसरे लेवल पे हम साइकोलॉजिकल या मेंटल हेल्थ को प्रायोरिटी देते हैं। ये बात समझ में आया कि नहीं आया जो समझाया? प्रायोरिटी देते हैं। अंडरस्टूड हुआ सबको? यानी कि लव, इमोशंस, इन चीज़ों को अंडरस्टूड हो गया बिल्कुल शुद्ध त-, सरल तरीके से आ गया। तो नंबर थ्री, तीसरा लेवल जो था मेरे दोस्त मैस्लो, अब्राहम मैस्लो की हायरार्की के अंदर, वो है love and belongings. Need are for giving और रिसीविंग ऑफ अफेक्शन। कभी भी आपको ऐसा कोई ऑप्शन दिखे जिसमें अफेक्शन की बात हो रही हो, सेंटिमेंट्स की बात हो रही हो, कैंपेनशिप की बात हो रही हो, या जिसके अंदर सेटिस्फैक्ट्री आईपीआर की बात हो रही हो, किसकी बात हो रही हो? आईपीआर की, और आइडेंटिफिकेशन विद अ ग्रुप या फिर आइडेंटिफिकेशन की बात हो रही हो। ऐसा कोई भी एग्जाम्पल आपको मिले, इनके सबके एग्जाम्पल्स में ऐसे एग्जाम्पल्स आप समझ जाओगे कि ये एग्जाम्पल्स किसके हैं, लव एंड बिलोंगिंग से रिलेटेड, जो मैस्लो हायरार्की ने तीसरे नंबर की प्रायोरिटी पे रखा है। सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी, फिर कम प्रायोरिटी, फिर कम कम कम, ऐसे करके। नंबर फोर्थ है मेरे दोस्त, चौथे नंबर की जो प्रायोरिटी है वो है सेल्फ एस्टीम। क्या है? Self esteem.
ओके, अब सेल्फ एस्टीम में किसको रखा? The individual seek self respect और respect from others, work to achieve success. तो यहाँ पर अगर आपसे कभी किसी ऑप्शन में कहा जाए कि सेल्फ रिस्पेक्ट से रिलेटेड बात हो रही हो, किससे रिलेटेड? सेल्फ रिस्पेक्ट से रिलेटेड बात हो रहा हो, work to achieve success and recognition in work, या सक्सेस एंड रिकॉग्निशन की बात हो रही हो, अंडरस्टैंड, या फिर desire prestige from accomplishments, prestige की बात हो रही हो, मान सम्मान की बात हो रही हो, तो जरा अब बोलिए आप, ऐसे एग्जाम्पल्स यदि कभी आपको देखने को मिले तो क्या अंडरस्टूड कर पाओगे मेरे दोस्त? बोलिए कि हम मैस्लो हायरार्की के अकॉर्डिंग किस लेवल ऑफ प्रायोरिटी की बात कर रहे हैं, किस लेवल ऑफ नीड्स की बात कर रहे हैं। सबसे पहला फिजियोलॉजिकल, नंबर टू हमने कहा सेफ्टी सिक्योरिटी, नंबर थ्री हमने कहा लव एंड बिलोंगिंग्स, यानी कि बिल्कुल सिंपल वे में याद रहेगा आपको कि जब हम पेशेंट्स की केयर करते हैं तो सबसे पहले फिजियोलॉजिकल केयर देते हैं, दूसरे नंबर पे हम सेफ्टी सिक्योरिटी केयर देते हैं, तीसरे नंबर पे हम इमोशनल साइकोलॉजिकल केयर देते हैं, चौथे नंबर पे ये इसका पर्सनल मैटर है, ओके, सेल्फ एस्टीम, इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है ज़्यादा। अगर पेशेंट इससे लेना देना क्या कहाँ हो सकता है वो समझो। अगर कोई ओल्ड एज पर्सन है और वो आपके सामने ये बात रख रहा है कि वो उसने जीवन में जो किया है उससे वो संतुष्ट नहीं है, नहीं है, तो आप एक काम कर सकते हो, उसके जो अचीवमेंट्स हैं ना अर्लियर स्टेज के, उनको एक बार उसको वापस रिकॉग्नाइज करवा दो, रिमाइंड करवा दो, उससे उसके अंदर जो आत्मसम्मान मिल आएगा, प्रेस्टीज आएगा, वो सेल्फ एस्टीम डेवलप करेगा। मतलब कोई भी अगर डिमोटिवेट हो रहा है तो उसकी तारीफ करना उसको मोटिवेशन देगा। अननेसेसरी दुरुपयोग मत करना लेकिन इस टेक्नोलॉजी का, ठीक है। जैसे कि अगर कोई भी लो कॉन्फिडेंस फील कर रहा है तो आप उसको कॉन्फिडेंस में ला सकते हो। कैसे ला सकते हो? उसको वो चीज़ें आप एक बार रिमाइंड करवा दो जो उसने हासिल किया हुआ है। जैसे अभी मैं आपसे कहूँ कि आप जब नर्सिंग में आए थे तो आपने फर्स्ट ईयर का एग्ज़ाम पास किया कि नहीं किया? उसमें जो बहुत बढ़िया परसेंटेज बनाई थी वो किसने बनाई थी? किसी और ने थोड़ी बना के दी थी आपको, आप ही ने बनाई थी कि नहीं बनाई थी? बोलो ज़रा। जो ट्वेल्थ के अंदर फिजिक्स केमिस्ट्री जैसे सब्जेक्ट भी आपने पास किए, किसने करे वो पास? मैंने थोड़ी दिया था तुम्हारा पेपर, किसने दिया था? आपने ही दिया था। और ये तो सिर्फ ऑब्जेक्टिव पेपर है जो आज होगा नॉर्सेट। उस टाइम तो तुमने अपने हाथों से, अपने दिमाग से खुद आंसर लिखे थे बिना देखे। लिखे थे नहीं लिखे थे? फर्स्ट ईयर में, सेकंड ईयर में, थर्ड ईयर में, फोर्थ ईयर में सबने अपने अपने आईक्यू से आंसर लिखे थे, जबकि तुम्हें बस एक क्वेश्चन दिया था, उसके बाद तुम्हें आंसर लिखने थे। आज तो हमारे पास चॉइस आती है, चार ऑप्शन आते हैं, एक चॉइस करना रहता है। तो वो किसने दिए थे और इतनी अच्छी अच्छी परसेंटेज किसने बनाई थी बताओ? जब तुमने इतना कठिन काम कर लिया था तो तुम ये क्यों नहीं कर सकते भाई? भी कर सकते हो। अब मेरी इस बात से बताओ तुम्हारे अंदर कॉन्फिडेंस बढ़ा कि नहीं बढ़ा? मेरी इस बात से तुम्हारे अंदर का कॉन्फिडेंस बिल्डअप हुआ कि नहीं हुआ? बढ़ा ना? बोलिए, यस नो? यस। तो हर चीज़ मैं आपको प्रैक्टिकली पढ़ा रहा हूँ, महसूस करते हुए पढ़ा रहा हूँ, फील करते हुए पढ़ा रहा हूँ, ताकि आप हर एक रियल प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर इनका क्या यूज़ है। या हाँ, ऐसे ही थोड़ी ना भाई ये इनको हम पढ़ लें प-, कर लें, <laughs> कुछ मतलब है नहीं। <laughs> अभी आप मेरे साथ जब से पढ़ रहे हो आपको हर चीज़ यही फील करना है यहाँ प्रैक्टिकली इनका कुछ ना कुछ यूज़ है, इसलिए ये चीज़ें हमारे syllabus के अंदर इंक्लूड की है। ऐसे ही नहीं है कि बस ये कुछ भी था तो आपको कह दिया कि ले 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 पढ़ ले जब ही पास करूँगा, ऐसे नहीं, प्रैक्टिकल है ये सब, इसलिए आपके यहाँ पे शामिल किए गए, ठीक है ना। अच्छा, एफ ओ एन में काउंसिल में सेकंड रैंक थी मेरी, वाह वेरी गुड। जब अब देखिए मेरे दोस्त, नंबर फिफ्थ पे पाँच पिरामिड पे, इस पिरामिड में पाँच लेवल है। पाँचवें लेवल पे होता है self actualization. The individual possess a feeling of self fulfilment and the realization of highest potential. तो सिंपली हमारे पास जो अंतिम लेवल है इसका, मैस्लो पिरामिड का, वो क्या है?
वो है पांचवा लेवल जो है बेटा, वो है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। तो सेल्फ एक्चुअलाइजेशन में क्या इंक्लूड करोगे आप, यानी कि individual possess a feeling of self fulfilment. तो हम कहेंगे just feeling of self fulfilment. And the realization of highest potential, realization of highest potential. Okay, जैसे आपको कोई भी एग्जाम्पल ऐसा मिले हमारे एग्ज़ाम के अंदर जिसके अंदर हमसे ये कहा जा रहा है कि एक ओल्ड एज पर्सन है, वो अपने जीवन में उसने जो किया है उसको लेकर बड़ा प्रसन्न है, बड़ा खुश है, सेटिस्फाइड फील कर रहा है, तब उसने उसकी जिम्मेदारियाँ थी वो पूरी कर दी है। तो ये क्या है? ये सेल्फ रियलाइजेशन है। या नहीं कर पाया है तो वो कौन से लेवल की बात हो रही है? जैसे कह रहा है कि मैंने जीवन में किया ही क्या है, मेरे बच्चों के लिए क्या किया है, मैं तो कुछ कर ही नहीं पाया हूँ, अब एज भी बहुत ज़्यादा हो रही है, मतलब मौत का डर अगर उसको है तो वो किस लेवल की बात हो रही है? वो सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की बात हो रही है। वो कह रहा है कि क-, बीमारियां आ गई है अब ओल्ड एज में, अब इतना काम भी नहीं कर सकता, अब कभी भी जा सकता हूँ, लेकिन जिम्मेदारियाँ थी वो पूरी नहीं कर पाया। ऐसा अगर आपसे कह रहा है तो वो पेशेंट कौन से लेवल ऑफ नीड्स पूरी नहीं कर पाया, तो वो सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की बात कर रहा है। क्रिस्टल क्लियर हो गया है दोस्त? अब बताओ मुझे, आज के बाद कभी भी लाइफ में मैस्लो हायरार्की के क्वेश्चन करने में कोई तकलीफ़ किसी को होगा? इस तरह से क्वेश्चन आते हैं, पैटर्न भी समझाया मैंने, पैटर्न समझ में आया? बोलिए ज़रा।
यहाँ मुझे फीडबैक करें, <coughs> फिर मैं क्वेश्चंस करवाने वाला हूँ अब, और फिर अभी और भी स्ट्रॉन्ग करेंगे इस टॉपिक को। अब देखिए आप, सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास, अब इसमें एक तरफ क्वेश्चन होगा, दूसरी तरफ उसके आंसर होंगे, ठीक है ना। ये लिखने नहीं है आपको, सिर्फ सीखना है। कह रहा हूँ which action is associated with a second level. अब पहले तो मुझे ये बताओ सेकंड लेवल का क्या नाम था, एक बार पूरा याद कर लो। लेवल वन फिजियोलॉजिकल या fundamental, level two safety security, level three love belongings, level four self esteem, और टॉप लेवल जो है वो है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। ठीक, अब बताना है अकॉर्डिंग टू मैस्लो हायरार्की, इन चार ऑप्शंस में से आपको ये निकालना है कि कौन सा ऑप्शन जो है वो सेकंड वाली नीड के अकॉर्डिंग मैच हो रहा है। कौन सा ऑप्शन? पहला ऑप्शन टेकिंग डीप ब्रीथ, तो डीप ब्रीथ लेना मेरे दोस्त एयर से रिलेटेड है, तो ये तो लेवल वन हो गया, ठीक, फर्स्ट लेवल हो गया। Hanging a self made painting in a senior centre, तो जरा hanging a self made painting in a senior centre is example of fourth level need. अब फोर्थ लेवल नीड क्या है? सेल्फ एस्टीम, ठीक है ना। ये अपनी बनाई हुई पेंटिंग को ये सीनियर सेंटर पे टांगना चाहता है, ऐसी इसकी इच्छा है। मतलब इसको अपने आप में फील हो रहा है कि नहीं यार इसने बहुत बढ़िया काम किया, ये उसको वहाँ रखना चाहता है। तो ये कौन से नंबर का नीड हो गया? फोर्थ लेवल नीड, यानी कि सेल्फ एस्टीम। क्लियर है। Receiving weekly phone calls from adult children, adult children से वीकली फोन कॉल्स रिसीविंग, तो receiving weekly phone call from adult children is an example of third level need, need for love and belongings. Clear है। Number four, removing scatter rugs after experiencing a fall in the home. घर में एक बार आप फिसल गए, उसके बाद आपने जो रग्स थे उसको रिमूव किया, तो removing scatter rugs after experiencing a fall in the home is an example of second level need, यानी safety and security. You understand?
अब ये एक क्वेश्चन नहीं है मेरे दोस्त, एक एग्जाम्पल नहीं है। अब क्योंकि मैं आपको क्या सिखा रहा हूँ, मैंने सारा टॉपिक पढ़ा के एग्जाम्पल कैसे आते हैं, क्वेश्चन कैसे आते हैं, कैसे एक दूसरे से इंटरकनेक्ट होगा, क्या क्या आंसर होंगे। तो आपसे मैं यहाँ चेंज करूँगा, सेकंड की जगह फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, ये चेंज करते ही इधर से चारों आंसर में से आपको फाइंड आउट करना है। तो अगर मैं इसी क्वेश्चन को आपसे कह दूं मैचअप करके बताओ, तो भी आप कर दोगे ना, मैचअप कर दोगे कि नहीं कर दोगे? और इस तरह के क्वेश्चन मैंने आपसे एग्ज़ाम में पूछे हैं AIIMS के अंदर, पिछले एग्ज़ाम्स के अंदर। क्लियर है? बताइए ज़रा, यहाँ वैलिड करिए तो राइट आंसर आ गया फोर्थ ऑप्शन। यहाँ पे एक बार वेरीफाई करो कि हाँ सर बिल्कुल ओके परफेक्ट। एक फंडा तो मैंने आपको यूट्यूब में सिखाई, अब आप फंडा यहाँ सीख रहे हो। मैंने कहा था ना, मैंने कहा था ना आपसे कि सिर्फ आपने मेरा यूट्यूब देखा है, क्लास के अंदर और भी आप कुछ अलग देखेंगे और भी बहुत ही एक्सीलेंट वे देखेंगे। मेरे दोस्त आप समझ पा रहे हो, अंडरस्टूड है बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर कि क्या लेवल होगा, किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं मैस्लो हायरार्की से। मैस्लो हायरार्की को इतना सीरियस नहीं लिया जाता है नर्सिंग के अंदर, लेकिन मैस्लो हायरार्की एक बहुत नर्सिंग सिखाने वाला टॉपिक है, प्रायोरिटीज़ डिसाइड करवाने वाला टॉपिक है। अंडरस्टूड? अब मैं अगर आपसे कह दूं कि आप इसमें से प्रायोरिटीज़ निकाल के बताओ, आपकी पहली प्रायोरिटी क्या होगी, वही सेम क्वेश्चन होगा ना, सेम ही क्वेश्चन है। अगर मैं कह दूं आपसे कि प्रायोरिटीज़ निकालो आप, तो प्रायोरिटीज़ में ऑप्शन अरेंज करो, तो प्रायोरिटीज़ में ऑप्शन अरेंज करना है तो सबसे पहले नंबर पे तो पहला ही प्रायोरिटी वाला ऑप्शन होगा, फर्स्ट लेवल नीड, ये पहला ऑप्शन। नंबर टू पे हमारा कौन सा आ जाएगा, फोर्थ वाला ऑप्शन। नंबर थ्री पे कौन सा आ जाएगा, थ्री वाला ऑप्शन। और नंबर फोर पे क्या आ जाएगा, सेकंड वाला ऑप्शन। तो आया अब आपको प्रायोरिटीज़ कैसे निकालनी है, प्रायोरिटीज़ आ गया, क्लियर? प्रायोरिटीज़ कैसे निकालनी है, तो यही क्वेश्चन को, क्वेश्चन एक ही है, एक क्वेश्चन का मतलब मैंने कहा ना कि इस एक क्वेश्चन को छोटे छोटे क्वेश्चंस बना करके कितनी भी बार पूछा जा सकता है, आपको हर बार नया लगेगा, लेकिन अब नहीं लगेगा। यहाँ जो सिखा रहा हूँ, यहाँ पढ़ने के बाद आपको कोई क्वेश्चन नया नहीं लगेगा। अंडरस्टूड? अब आप देखो, सबसे पहले चार क्वेश्चन मैचअप के, चार क्वेश्चन इस तरह के सिंगल, इस तरह के एक एक ऑप्शन के एमसीक्यू, चार क्वेश्चन प्रायोरिटीज़ के, ठीक है।
इसके बाद चार चार चार, सोलह, आठ और बारह बारह क्वेश्चन हो गए। बारह ही क्वेश्चन को मैं बारह ही क्वेश्चन इधर से बना दूंगा, बारह दूनी चौबीस क्वेश्चन। तो आप समझ पा रहे हो ये कितने क्वेश्चन है। Do you understand everyone? ये जो आपने एक क्वेश्चन सोल्व किया है इसका मतलब क्या है, समझ में आया आपको सबको? 24 तो मैं बता रहा हूँ, 24 तो बहुत ऐसे क्वेश्चन हैं जो बिल्कुल स्ट्रॉन्ग क्वेश्चन जिनको कहेंगे हम, 24 तो। और अगर आपको छोटे मोटे बनाने हैं तो 24 ही और जोड़ लो इसमें से, 50 क्वेश्चन हो जाएंगे पूरे मिला के इस एक क्वेश्चन में। क्लियर? Crash course में इतना अच्छा पढ़ा रहे हो तो ऑफलाइन में क्या मज़ा होगा। वाह भाई साहब, ऑफलाइन में तो ज़िंदगी बन जाती है मेरे यहाँ पे। बारह महीने पढ़ाता हूँ, छः महीने में कोर्स होता ही नहीं है मुझसे, और मैं करवाता भी नहीं हूँ, मेरा पर्पज़ ही नहीं होता कोर्स करवाना। प्रायोरिटी वाइज समझ नहीं आया? प्रायोरिटी वाइज कैसे? प्रायोरिटी हम किसे कहते हैं? सबसे पहले फिजियोलॉजिकल नीड को पहली प्रायोरिटी पे रखा, दूसरी प्रायोरिटी पे हम रखते हैं सेफ्टी सिक्योरिटी को, तीसरी प्रायोरिटी पे हम रखते हैं लव एंड बिलोंगिंग्स को, चौथी प्रायोरिटी पे सेल्फ एस्टीम, और पांचवी सबसे प्रायोरिटी, लास्ट प्रायोरिटी होगी सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। अब हमारा इन चार ऑप्शंस में से सबसे पहले नंबर पे रखा मैंने फर्स्ट, क्योंकि ये बेसिक नीड वाला ऑप्शन है, रीत वाला, तो ये सबसे पहली प्रायोरिटी होगी। नंबर टू पे रखा अपन ने चौथा ऑप्शन, क्योंकि ये सेफ्टी वाला है, तो सेकंड नंबर पे प्रायोरिटी देंगे इसको। फिर रखा तीसरे नंबर पे थर्ड वाला, तो थर्ड वाला इसलिए रखा वीकली फ़ोन कॉल्स, तो ये सेल्फ एस्टीम वाला है, तीसरे नंबर का प्रायोरिटी। ये है हमारा सबसे लास्ट में हैंगिंग सेल्फ मेड पेंटिंग, तो ये सेल्फ एस्टीम वाला ऑप्शन है, इसलिए सबसे लास्ट में रखा। बात समझ में आ गया? लव एंड बिलोंगिंग को हमने ऐसे रखा। तो इस तरीके से प्रायोरिटीज़ के क्वेश्चन किए जाते हैं। आप बिना पढ़ाई के भी, बिना पढ़ाई के भी मैस्लो हायरार्की को सीख करके अपने काफ़ी सारे क्वेश्चन करेक्ट कर सकते हो। ये बात जो मैंने सिखाई है इसके आधार पे। सर मैं एग्ज़ाम क्वालिफाई करके आपसे मिलना है, मेरी विश है। जय हो साहू सर। बिल्कुल मिलना है, मुझे भी आप सबसे मिलना है। तो आप सबको बहुत मानता हूँ, आप सबका बहुत सम्मान करता हूँ। मुझे तो आप सबके साथ पता है ना साइकिल से रैली निकालनी है। <laughs> हाईएस्ट लेवल और हाईएस्ट प्रायोरिटी कैसे करेंगे पता, ये समझ में आ गया आपको? सच में सर नर्सिंग कर रहे हैं तो पता ही नहीं था ये टॉपिक इतना इंटरेस्टिंग है। आज तक कोई टीचर ऐसे प्रैक्टिकली और रिलेट पढ़ाते ही नहीं। मैस्लो थ्योरी को ऐसे भी पढ़ाते हैं, आज पता चला सर।
बस पास होने के लिए पढ़ते थे। मैं कंफ्यूज था सर कि आपने आंसर की नंबर देखे होंगे इसलिए। सर आप अभी भूले नहीं है साइकिल वाली बात नहीं, मैं भूलता नहीं हूँ कुछ भी। हाँ सर वी आर रेडी, हर हर VOOGLY घर घर VOOGLY, बिल्कुल सही बात है। ठीक है ना, मुझे ये बताओ आप बिल्कुल क्लियर हो गया कि नहीं हुआ सबको? अंडरस्टूड है? प्रायोरिटीज़ निकालना भी आ गया ना? कोई भी किसी को अब बताओ मुझे, किसी को कोई कंफ्यूजन है क्या यहाँ तक? जितना मैंने अभी सिखाया यहाँ तक कोई कंफ्यूजन है क्या? बोलो जरा। नो? अब कोई जैसे बेवकूफ़ व्यक्ति अगर अंदाज़ा लगाए तो सोच के देखो आप, अगर कोई बेवकूफ़ अंदाज़ा लगाए, क्लास को स्किप करके देखेगा तो बेवकूफ़ क्या समझेगा सिर्फ कि यार एक घंटा चालीस मिनट सर ने क्लास ली और क्वेश्चन कराया एक, ये अंदाज़ा लगा। <laughs> लेकिन जो समझदार होगा वो ये समझेगा कि एक घंटा चालीस मिनट क्लास ली लेकिन क्वेश्चन कराए कम से कम चौदह सौ, उसको ही दिखेगा। लेकिन ये बेवकूफ़ होगा तो उसको क्या दिखेगा कि क्लास ली एक घंटे चालीस मिनट, क्वेश्चन कराया एक। और जो वाकई ब्रिलियंट है वो समझेगा कि क्लास ली एक घंटे चालीस मिनट और उसमें वो सिखा दिया जो शायद मैं एक सौ चालीस दिन में भी नहीं सीख पाता, वो सिखा दिया। अंडरस्टैंड नहीं है ना आप कोई कंफ्यूजन? चलो दूसरा क्वेश्चन। नहीं बबीना फिर बात समझ में नहीं आई शायद तेरे को। सेल्फ एक्चुअलाइजेशन वो आप गलत समझ रहे हो। देखो ये हाईएस्ट प्रायोरिटी नहीं है, हाईएस्ट प्रायोरिटी है ये, ये फर्स्ट प्रायोरिटी है, ठीक। जैसे मैंने ये सिखाया ना लिख के, ड्यूरिंग केयर पेशेंट करते समय सबसे पहली priority, second priority, third priority, तो ये फर्स्ट प्रायोरिटी है, ये लास्ट प्रायोरिटी है। समझ गए आप? ठीक है ना।
सर आपको पता है मेरा नेगेटिव बहुत कम हो गया आपके गुरु ज्ञान से, आपने जब से बोला जब तक क्वेश्चन ना समझ आए आगे ऑप्शन मत देख, मेरे नेगेटिव बहुत बहुत कम हो गया है। यस गुड। अगला क्वेश्चन करो आप, नेक्स्ट क्वेश्चन देखना आप। Nurse identify that patient is experiencing a developmental stress, which information about the patient support this conclusion? अब आप साफ-साफ ये कह रहे हो कि एक व्यक्ति को डेवलपमेंटल स्ट्रेस हो रहा है, बताओ कौन से ऑप्शन में आपको पता चलेगा कि इसको वाकई में डेवलपमेंटल स्ट्रेस हो रहा है, मतलब डेवलपमेंटल स्ट्रेस को कैसे समझ पाओगे आप? तो देखो पहला ऑप्शन गोइंग थ्रू मेनोपॉज, तो मेनोपॉज एक डेवलपमेंटल का ही स्टेज है, यानी एज के अंदर, लाइफ के अंदर मेनोपॉज 50 ईयर की एज पे आता है, मतलब जब डेवलपिंग लाइफ है उसमें ये ऑप्शन आता है। टेकिंग मल्टीपल मेडिकेशन, तो मल्टीपल मेडिकेशन लेने से अगर किसी को स्ट्रेस हो रहा है तो भाई मल्टीपल मेडिकेशन कोई लाइफ का डेवलपमेंटल स्टेज तो है नहीं, तो ये तो नहीं होगा। Display sign of vitamin deficiency, vitamin deficiency life का कोई डेवलपमेंटल स्टेज तो है नहीं। Engaging in the altercation with the family members, family members के साथ में अल्टरकेशन करना, एंगेज रहना, ये एक साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है, साइको सोशियो कल्चरल एक्टिविटी है, तो इससे स्ट्रेस हो रहा है तो ये कोई डेवलपमेंट तो है नहीं, फैमिली के लोगों के साथ में एंगेज होने से स्ट्रेस होना। तो सिर्फ और सिर्फ मेरे दोस्तों यहाँ पर आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया था वो ये कहा था कि कौन से टाइप का केस, चार केस दे रखे हैं, कौन से केस में अगर किसी क्लाइंट को स्ट्रेस हो रहा है तो उसको डेवलपमेंटल स्ट्रेस माना जाएगा। तो पहला ही ऑप्शन है गोइंग थ्रू मेनोपॉज, मेनोपॉज के कारण स्ट्रेस हो रहा है तो this is consider as the developmental stress. You understand everyone? चलिए next question, which statement by the nurse meet a second level need. अब देखो सेकंड लेवल नीड का क्या था, सेकंड लेवल नीड बताइए जरा, according to Maslow hierarchy सेकंड level need का आंसर दीजिए, क्या है सेकंड लेवल नीड्स?
Safety and security, very good, शाबाश। तो देखिए, I see that you have applied makeup today for the first time since your surgery. जब से आपकी सर्जरी हुई तब से लेकर के आपने आज फर्स्ट बार मेकअप किया है, ऐसा पहले ऑप्शन में बोला गया। जब से सर्जरी हुई तब से लेकर के आज मैंने देखा कि आपने आज मेकअप किया है। तो जरा यहाँ पर समझो, in option number 1 is supporting a patient need for the self esteem is fourth level need. तो ऐसी बात अच्छा चमकने के लिए, अच्छा चमकने के लिए, अच्छा दिखने के लिए, अंडरस्टैंड, लोगों में अपनी अच्छी वैल्यू बनाने के लिए ऐसा किया इसने। ये जो ऑप्शन 1 वाला एग्जाम्पल है ये किस तरह का नीड का एग्जाम्पल है? तो सेल्फ एस्टीम वाली नीड यानी फोर्थ लेवल नीड का एग्जाम्पल है। Number 2, I am your nurse for the next 12 hour, you can use your call bell to page me. आपने कहा कि अगले 12 घंटे तक मैं ही आपके लिए अपॉइंटेड नर्स हूँ और अगर किसी तरह की कोई भी बात है तो आप कॉल बेल जो आपको ये दे रखा है इसको आप रिंग करवा देना, इससे मैं आपके पास आ जाऊंगा। तो यही वो ऑप्शन है मेरे दोस्त जो सेफ्टी सिक्योरिटी को इंडिकेट कर रहा है। अंडरस्टैंड? तो यहाँ पर सर क्या गजब के क्वेश्चन लाए हो, वेरी गुड। यहाँ देखो आप, providing information to a patient about who providing the care and who and how to call for help, how to call for help when necessary, support the need to feel secure. इससे पेशेंट को क्या फील होगा? Secure and safe. This is second level need according to Maslow. Crystal clear हो गया है, तो सही जवाब आ गया option 2। Option 3, your wife can visit every day between 10 in the morning and 8 at the night. ये कह रहा है, आपने कहा कि आपकी वाइफ जो है सुबह 10 बजे आ सकती है और रात को 8 बजे आ सकती है रोजाना।
तो थर्ड वाला जो ऑप्शन है मेरे दोस्त, explaining when a spouse can visit, help meet the love and belongings need, a third level need. Number 4, a physical therapist will be in today to complete an evaluation. A physical therapist will be in today to complete physical evaluation. Physical evaluation करने के लिए फिजिकल थेरेपिस्ट का होना मतलब किस नीड को इंडिकेट कर रहा है? Physiological needs such as activity, nutrition, elimination, oxygen, और ये फर्स्ट लेवल नीड है। तो मेरे दोस्त समझ गए अब। अब इसी क्वेश्चन को मैं आपसे ऐसे पूछ लूं कि प्रायोरिटीज अरेंज करो। अब आप, अब आप आंसर दो, प्रायोरिटीज में अरेंज करके बताओ चारों ऑप्शन, चारों ऑप्शंस को प्रायोरिटीज में। आंसर तो आपको आ ही गया जो पूछा था। अब यहाँ पे मैं फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ कर दूंगा तो आंसर चेंज हो जाएंगे सबके उसके हिसाब से। अब आपको प्रायोरिटीज में अरेंज करना है चारों ऑप्शन। सबसे पहली प्रायोरिटी पे क्या होगा, फिर क्या होगा, ऐसे करके। शाबाश। तो नंबर 4 के अंदर सबसे पहली प्रायोरिटी है तो ऑप्शन 1, फिर सेकंड नंबर का प्रायोरिटी आएगा ये वाला, दूसरा लेवल नीड, फिर इसके बाद थर्ड वाला आएगा तो थर्ड वाला नीड, फिर उसके बाद आएगा फोर्थ लेवल यानी कि ऑप्शन, अरे यार यहाँ पे फोर्थ है ना, और फिर आएगा ऑप्शन 1। ये होगा हमारा प्रायोरिटीज। Crystal clear? 4 2 3 1। आया नहीं आया मजा आपको नॉलेज का? एक्सीलेंट आ गया? अरे आया नहीं आया मजा? आनंदित हुए कि नहीं हुए? मजा आ गया? मैस्लो हायरार्की के सही इस्तेमाल करना सीखे आप। अब इससे आप ये ही मैस्लो हायरार्की के नहीं, नर्सिंग में किसी भी तरह की प्रायोरिटी को आप आसानी से सोल्व कर देंगे का इस्तेमाल करके। क्लियर है? चलिए मज़ा ही मज़ा। चलिए आज बस यहीं पे इतना ही पढ़ाऊँगा, आप इतना सीखो, कल इस क्लास को मैं आगे कंटिन्यू करूँगा, ठीक है? आज यहाँ तक लर्न करो। Crystal clear?
क्वेश्चन भी समझ में आ गए कैसे आते हैं, ठीक है, ठीक है ना। मैं यही कहता हूँ आप सबसे कि चाहे कम पढ़ो लेकिन ऐसा पढ़ो कि उसकी वजह से लाइफ बन जाए। एक तो बहुत सारा भूसा खा लें और भूसा खाने के बाद में पाचन ही ना हो, कुछ मतलब ना निकले। चाहे से आप एक कम खाएं, कम खाएं लेकिन क्वालिटी खाएं, ठीक है बेटा, मेरा ये मानना है। चलिए, थैंक यू सो मच। आज इतना ही पढ़ेंगे, आपको यहाँ तक की प्रैक्टिस करनी है, सीखना है, एक बार दो बार और क्लास को रिवाइज़ कर लेना, पूरी क्लास को सुन करके फिर आगे बढ़ेंगे कल की क्लास में। चलिए, thank you so much, wish you all the best.